जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का UP Exams Wallah में हार्दिक स्वागत है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and very very good afternoon to all. क्या हाल चाल? चलिए तो जल्दी से जुड़ जाइए इस सेशन में आज के, और बहुत ही महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए क्लास लेकर आया हूं आप लोगों की ही डिमांड पर। ठीक है, मैं बता रहा हूं, आप ही की इच्छा थी, आप ही ने मुझे फोर्स किया था इस क्लास को कराने के लिए। अब मैं आपकी डिमांड पर ये क्लास मैं तो लेकर आ गया हूं, लेकिन अब आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है इस क्लास में आना और इस क्लास को उन दोस्तों तक भी पहुंचाना जो टॉपिक वाइज बहुत ही शॉर्ट में रिवीजन करना चाह रहे थे, है ना। चलिए तो चलिए जुड़ जाइए आज आप फटाफट से इस सेशन में, बहुत ही उम्दा सेशन है। ठीक है, टॉपिक आज आपके जो मैं कवर करने वाला हूं इसमें तो लगभग 100 क्वेश्चन है, टॉप 100 क्वेश्चन है एनालॉगी के, ऑड वन आउट, ranking और डायरेक्शन। जितने क्वेश्चन क्लास में हो जाएंगे उतने क्लास में करा दूंगा, और जितने रह जाएंगे, है ना, जो भी क्वेश्चन अगर आपके रह भी जाएंगे तो उन क्वेश्चंस को जो है मैं डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, सो वो क्वेश्चन आप टेलीग्राम ग्रुप में लगा लीजिएगा। बाकी आज शाम 7 बजे आप लोगों के लिए शूरवीर, बहुत ही शानदार ये इवेंट आ रहा है, तो आज शाम 7 बजे शूरवीर वाले इवेंट में भी आप लोग जो है वो जरूर जुड़िएगा। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करें सेशन की बिना समय को देरी किए। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो आपको, अ, इसमें डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और कमेंट्स में मिल जाएगा। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप का नाम है reasoning by pulkit sir, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, इस पर जो है वो आपको मिल ही जाएंगी, है ना। 7 पीएम पर जो क्लास होती है वो तो एज it is होगी, वो कोई अभी खत्म नहीं हुई है। तो सबसे पहला टॉपिक होगा आपका एनालॉगी, और एनालॉगी का क्वेश्चन भी आ ही चुका है, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए फास्ट स्पीड में कुछ क्वेश्चंस को करेंगे, रिवीजन करेंगे चीजों का, एनालॉगी से शुरुआत करेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगाया है, बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए। सो यहाँ पर क्वेश्चन देखिए और आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार कलम का संबंध लेखन सामग्री से है उसी प्रकार कुर्सी का किससे हो जाएगा। सो गाइज कुर्सी का हो जाएगा आपके फर्नीचर से, अर्थात ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा फर्नीचर। ठीक है, मैं सोच रहा हूँ पोल मैं इसमें यूज ना करूं तो ज्यादा फास्ट हो जाएगा, है ना, पोल का यूज करने में समय लगेगा, बिना पोल के पढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्नीचर हो जाएगा। जैसे कि आप देख भी पा रहे हो कि कुर्सी जो है जिस प्रकार, ये क्या है, इसका वर्गीकरण है यानी कि क्लासिफिकेशन है। जिस प्रकार कलम यानी कि पेन जो है वो एक लेखन सामग्री के अंदर आता है, उसी प्रकार जो आपकी ये कुर्सी है ये फर्नीचर के अंदर आती है, ये फर्नीचर के तहत कहलाती है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला देखिए नेक्स्ट है, कह रहा है जिस प्रकार पुस्तकालय का संबंध पुस्तकों से है उसी प्रकार बैंकर्स का संबंध किससे से होगा। अब देखिए यहाँ पर पुस्तकालय अध्यक्ष की बात की गई है, लाइब्रेरी की बात नहीं कर रहा है, वो कह रहा है लाइब्रेरियन। अगर वो कहता पुस्तकालय का संबंध पुस्तकों से है तो बैंक का संबंध किससे हो जाता, पैसे से हो जाता। तब बैंक का संबंध किससे हो जाता, पैसे से हो जाता। लेकिन नहीं, यहाँ पर वो कह रहा है पुस्तकालय अध्यक्ष, यहाँ पर क्या रहा है, पुस्तकालय अध्यक्ष का संबंध जो है वो किससे है? पुस्तकालय अध्यक्ष का संबंध पुस्तकों से है। तो उसी प्रकार जो बैंकर्स, सो बैंकर्स यानी कि बैंकर्स का संबंध किससे होगा बताइए। बैंकर्स की बात कर रहा है, बैंकर्स यानी कि व्यक्ति, बैंकर्स का मतलब कौन हो गया? बैंकर्स का मतलब हो गया व्यक्ति। तो बैंकर्स का संबंध किससे हो जाएगा? बैंक से हो जाएगा, धन से नहीं होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है। जिनको ये लगता है कि क्लास जो है वो पोल लगाना चाहिए, आप ये सोचिए क्लास रिकॉर्डेड चल रही है, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आप इस क्लास को पढ़ रहे हैं। ठीक है, आप ये सोचिए आप इसको वीडियोस वाले सेक्शन में रिकॉर्डेड फॉर्मेट में इस क्लास को पढ़ रहे हैं, जैसा कि आप लोग डिमांड कर रहे थे कि सभी टॉपिक्स का जो है वो शॉर्ट में सर रिवीजन करा दो। सो फास्टेस्ट रिवीजन फास्ट, यानी कि ये वाली बात हो गई। अब यहाँ पर आ जाइए, सॉरी अगला क्वेश्चन देखेंगे नेक्स्ट है, है ना। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए क्या रहा है कि बैंकर्स मतलब हो गए व्यक्ति, है ना, जो बैंक में आते हैं उनको बैंकर्स कहते हैं, जो कि आप, मैं, हम, तुम, ठीक है, वो हो गए। फिर यहाँ पर क्या आ गया, विटामिन ए का संबंध गाजर से है, तो विटामिन ए का संबंध क्या है, गाजर से है। तो विटामिन सी का किससे हो जाएगा? सो विटामिन सी इनमें से किसमें मिलता है? तो विटामिन सी संतरे में मिलता है, अर्थात ऑरेंज इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, क्या हो जाएगा, विटामिन सी इनमें से किसमें मिलेगा, संतरे में मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, बताओ क्या रहा है कि मैप का संबंध लोकेशन से, मैप जो है वो मानचित्र जो है वो स्थानों को दर्शाता है। मानचित्र क्या करता है, मैप जो है वो लोकेशन यानी कि स्थान की बात करता है। तो मानचित्र में हमें स्थान मिलता है, तो शब्दकोश में क्या मिलता है बताइए, शब्दकोश में हमें क्या मिलता है? देखिए मानचित्र मतलब एक मैप है, उस मैप में एक लोकेशन यानी कि पॉइंट आउट कर दी लखनऊ, है ना। तो उसी शब्दकोश में हमें क्या मिलेगा, उसी शब्दकोश का संबंध किससे होगा बताओ जल्दी से। शब्दकोश की बात की गई है तो शब्दकोश का संबंध किससे हो जाएगा, फटाफट से करो। अच्छा यहाँ पर बहुत एक बात सोचो, मैप, मैप में बहुत सारी जगह है, लेकिन मैप का यूज हम कर रहे हैं लोकेट करने के लिए, किसी चीज की लोकेशन दर्शाने के लिए, यानी कि वो एक तरीके से उसका अर्थ ही तो बता रहा है, वो एक तरीके से उसका अर्थ ही तो बता रहा है। तो शब्दकोश में शब्द तो मिलते ही हैं, लेकिन हमें पता क्या चलता है, हम शब्दकोश का यूज क्यों करते हैं? शब्द तो हमारे पास भी होता है, नहीं, शब्दकोश का यानी कि हम डिक्शनरी का यूज करते हैं शब्दों के अर्थ पता करने के लिए, यानी कि मीनिंग्स को पता करने के लिए, है ना। लास्ट टाइम ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, आप गलत का आंसर दे रहे हैं फिर भी। चलिए इसका आंसर करिए। अगला देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए है ना। सोचना कुछ नहीं सर, फास्ट फास्ट करा दो, फास्ट फास्ट मैं तो करा दूंगा, तुमको कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा फिर क्या करोगे। चलो तो थोड़ा बहुत बताता भी चलूंगा, थोड़ा फास्ट भी चलूंगा। क्या रहा है, थर्मामीटर का संबंध तापमान से, तो थर्मामीटर जो है, thermometer is used to measure the temperature. तो मैनोमीटर, मैनोमीटर का यूज किससे होगा? मैनोमीटर का यूज हो जाएगा आ, जो है वो आपका मैनोमीटर क्या मापेगा बताओ भाई, मैनोमीटर जो है वो आपका क्या मापेगा? तो मैनोमीटर जो है वो हृदय की गति बिल्कुल भी नहीं, फेफड़ों की क्षमता बिल्कुल भी नहीं, पल्सेशन बिल्कुल भी नहीं। मैनोमीटर भी जो है वो प्रेशर को मापने के काम में आता है, यानी कि यहाँ पर आंसर होगा इसका ऑप्शन सी दाव, प्रेशर। मैनोमीटर भी जो है वो प्रेशर को मापने के काम ही आता है, याद रखना इस बात को, ठीक है। सो मैनोमीटर इस तरह का दिखता है और ये प्रेशर की जो है वो मापने के काम आता है। अगला देखिए क्या रहा है, आंख का संबंध मोतियाबिंद से है, यानी कि त्वचा का किससे होगा? कह रहा है आंखें का संबंध जो है वो कैटरेक्ट से है, तो कैटरेक्ट मतलब मोतियाबिंद किसमें होता है? आंखों की से संबंधित बीमारी है। तो त्वचा से संबंधित बीमारी, स्किन से संबंधित बीमारी क्या है? उसे छाजन कहते हैं, यानी कि एक्जाइमा कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्जाइमा कहते हैं, छाजन कहते हैं। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मानचित्र में हमें स्थान दिए होते हैं, हम लोकेशन एक पॉइंट आउट कर रहे हैं। शब्दकोश में हमें शब्द दिए होते हैं, हम उसका अर्थ निकालते हैं, मतलब शब्द, अब हमें शब्द तो हमें पता ही है, हमें उससे अर्थ ढूंढना होता है, है ना। वो क्वेश्चन करिए। अगला नेक्स्ट है, क्या रहा है, डाकिया डाक लाया। डाकिया क्या लेके आया? डाक लेके आया। डाकिया जो है वो आपका डाक लाया, तो पत्र का संबंध मतलब डाक का संबंध किससे है? डाकिए का है। तो पत्र का मतलब क्या हो गया? लेटर हो गया। लेटर मतलब वही डाकिया डाक लाया, है ना। डाकिया क्या लाया? डाकिया डाक लाया। तो शिक्षक, टीचर जो है वो क्या लाएगा? टीचर जो है वो नॉलेज लाएगा। टीचर आपको क्या देगा? टीचर आपको ज्ञान देगा। टीचर आपको क्या देगा? टीचर आपको ज्ञान देगा। मैं आपको क्या दे रहा हूं? मैं आपको ज्ञान दे रहा हूं। तो टीचर क्या देगा? टीचर जो है वो आपको ज्ञान देगा। सही है, चलिए बहुत बढ़िया। सो टीचर क्या देगा? ज्ञान देगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बताइए। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट है, देखिए बताइए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, करिए जल्दी से आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए कि ये क्वेश्चन वो आपसे क्या कह रहा है। कह रहा है जो रबड़ का संबंध वृक्ष से है। अब देखो वृक्ष से रबड़ कोई डायरेक्ट तो मिलती नहीं है। वृक्ष से रबड़ तक पहुंचने के लिए हमें एक चीज की जरूरत होती है और उस चीज को हम क्या बोलते हैं? उस चीज को हम बोलते हैं शीर। क्या बोलते हैं? शीर। तो वृक्ष से शीर मिला, शीर से रबड़ बनी। तो रेशम का किससे होगा? अब रेशम किससे बनेगी? रेशम भैया, रेशम जो है मतलब रेशम का संबंध यहाँ पर किससे हो जाएगा? सो रेशम का हो जाएगा कीड़े से, है ना। जैसे हम रेशम का कीड़ा बोलते हैं, कीड़े से हमें रेशम मिलेगी, मतलब आपका आंसर हो जाएगा ये।
ठीक है, यहाँ पर आप मैंने दिखाया भी है, तो रेशम का कीड़ा यानी कि worm of silk, silk worm जिसको हम कहते हैं। सो रेशम का कीड़ा जो है इसका आंसर हो जाएगा, दैट इज ऑप्शन बी। अगला देखिए, कह रहा है डाक टिकट का संबंध डाक टिकट संग्रह से है, स्टैम्प कलेक्शन से, तो कॉइन का किससे हो जाएगा, है ना। तो कॉइन यानी कि आपसे बात कर रहा है सिक्के की, तो सिक्का, सिक्का मतलब मुद्रा, मुद्रा मतलब मुद्रा शास्त्र, तो ये तो क्वेश्चन देखते ही खत्म था, ऑप्शन टू इसका आंसर होगा। अगला देखो, कह रहा है काला हिरण पंजाब से संबंधित है, तो चिंकारा किससे हो जाएगा? काले हिरण का संबंध पंजाब से है तो चिंकारा का किससे होगा ये बताओ। काला हिरण का संबंध पंजाब से है तो चिंकारा का किससे होगा? कौन कौन जानता है चिंकारा क्या है? चिंकारा जो है वो भी ऐसा ही दिखता है, कुछ अलग नहीं दिखता, बस ऐसा दिखता है, ये होता है चिंकारा। और यह है काला हिरण। क्या कह रहे हो भाई, काले हिरण का संबंध तो सर सलमान खान से? ऐसा नहीं होता भाई, ऐसे नहीं बोलते, है ना भाई, है अपना। चलो फिलहाल यहाँ पर आंसर पूछ रहा है चिंकारा, तो चिंकारा का संबंध हो जाएगा राजस्थान से। चिंकारा का संबंध किससे होगा याद रखिएगा, चिंकारा का संबंध होगा राजस्थान से, तो ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या होगा। कह रहा है फुटबॉल का संबंध डुरांड कप से है, तो पोलो का किससे होगा? कह रहा है फुटबॉल का संबंध जो है डुरांड कप से है, तो पोलो का बताइए किससे होगा? फुटबॉल का संबंध डुरांड कप से है तो पोलो का बताइए, पोलो का किससे होगा भैया? तो पोलो का कौन सा कप होता है? पोलो होता क्या है पहले तो ये देख लो, घोड़े पे बैठ करके लोग जो है वो स्टिक से बॉल को मार रहे होते हैं, वो पोलो हो जाता है। और इसका संबंध होता है द एजरा कप से। किससे होता है? इसका संबंध होता है एजरा कप, यानी कि ऑप्शन नंबर चार किससे हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, एजरा कप आपका आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, कह रहा है नाइट्रोजन का संबंध गैस से है, सो नाइट्रोजन का संबंध गैस से है, तो इनमें से बताना है किसका संबंध बिल्कुल सही है, मतलब इनमें से कौन सी चीज जो है वो आपकी बिल्कुल ठीक है। करिए जल्दी से फटाफट से बताइए यहां पर इसका आंसर क्या होगा। यहां पर कह रहा है नाइट्रोजन का संबंध किससे है? गैस से, तो नाइट्रोजन एक गैस है, बिल्कुल सही बात है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन का नहीं होगा। लेड पेंसिल, लेड एक आपका जो है वो कार्बन कंपाउंड है, नॉट अ पेंसिल, याद रखिएगा, lead is a carbon compound which is used in pencil, है ना। पंख डेना, डेना कंपनी के पंख आते हैं, पंखे आते हैं, बहुत बढ़िया बात है। सो मर्क्यूरी, मर्क्यूरी क्या है आपकी पारा यानी कि तरल द्रव हो जाएगी, ठीक है। अगला देखिए, कॉलोनी का संबंध चींटियों से है, तो यहाँ पर बात की गई है कॉलोनी का संबंध किससे है? चींटियों से है। अब पक्षती जो है वो क्या होती है? पक्षती जो है वो एक प्रकार से आपकी जीव ही है, तो पक्षती का संबंध किससे होगा बताओ? इसमें पक्षती में कौन रहेंगे, प्लमेज में कौन रहेगा? कॉलोनी में चींटियां रहती हैं, चींटियां कहाँ रहती हैं? चींटियां जो है वो कॉलोनी में रहती हैं। चींटियां जो है वो कहाँ रहती हैं? तो चींटियां जो है वो आपकी कॉलोनी में रहती हैं बेटा। आपसे पूछ रहा है पक्षती यानी कि प्लमेज, इसका बताओ क्या होगा?
पक्षती जो है एक तरीके से पंखों की एक परत को कहते हैं। पक्षती जो है वो एक पंखों की एक परत को कहते हैं, इसीलिए इसका संबंध जो है वो विंग्स से यानी कि पंख से हो जाएगा। देखो ये एनालॉगी था, एनालॉगी में ये सबसे अच्छी चीज है, आएगा तो टिक होगा, नहीं आएगा तो नहीं होगा, वहां ज्यादा सोचने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। एग्जाम में भी एनालॉगी के अंदर अगर आएगा तो सही होगा, नहीं आएगा तो सही नहीं होगा, ठीक है। पक्षती बेटा एक पंखों की एक परत है। अब यहां देखो क्या रहा है, रोगी का संबंध चिकित्सक से है, तो पेशेंट जाता है डॉक्टर के पास, है ना, छात्र जाता है टीचर के पास, यानी कि छात्र कहाँ जाता है, शिक्षक के पास। अगला देखो नेक्स्ट है, बनाओ क्या रहा है कि नट और बोल्ट का संबंध रिंच और पेच का संबंध स्क्रू ड्राइवर से, तो कील का किससे होगा? नट एंड बोल्ट को रिंच से कसा जाता है, स्क्रू मतलब पेच को स्क्रू ड्राइवर से और कील को हथौड़े से यानी कि हैमर से। तो आंसर होगा इसका ऑप्शन थर्ड, यानी कि हैमर जो है इसका सही आंसर होगा। क्या रहा मिस्र का संबंध के काहिरा से है, तो कैरो क्या है, सॉरी काहिरा कैरो कह लीजिए, इजिप्ट की राजधानी है कैरो। केन्या की राजधानी क्या है? इजिप्ट की राजधानी कैरो है, तो केन्या की राजधानी क्या हो जाएगी बताओ भाई जल्दी से, यहाँ जल्दी से बताओ कि केन्या की राजधानी जो है वो आपकी क्या हो जाएगी। बेटा सुपर थर्टी वाली को ही मैंने क्या किया, एक साथ एक दिन में तीन चार टॉपिक करके कंबाइन करा रहा हूँ बेटा। वो सुपर थर्टी टॉपिक रिवीजन ही तो चल रहा था, यहाँ पे भी वही बात है। तो केन्या की क्या हो जाएगी, नैरोबी, यानी कि ऑप्शन थर्ड आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अगला देखो नेक्स्ट है, बी ई जी के को अगर ये लिखा जाए तो पी एस वी वाई को आप क्या लिखोगे? लिखने का तरीका क्या हो जाएगा, बी ई जी के, और इसको लिखा क्या जा रहा है, इसको लिखा जा रहा है ए डी एफ जे। तो आपसे पूछ रहा है पी एस वी वाई को आप क्या लिखेंगे, आपसे पूछ रहा है पी एस वी वाई को आप क्या लिखेंगे। तो देखिए बी से ए गया मतलब माइनस वन, ई से डी गया माइनस वन, और जी से एफ गया तो माइनस वन, के से जे गया तो माइनस वन, पी से माइनस वन किया तो आपका हो गया ओ, एस से माइनस वन किया तो आर, वी से माइनस वन यू, वाई से माइनस वन आपका हो गया कितना एक्स। तो यहाँ पर हो गया ओ आर यू एक्स, अर्थात ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए ए जेड बी वाई को लिखा जाए सी एक्स डी डब्ल्यू, तो ई वी एफ यू को आप कैसे लिखेंगे, करिए बहुत ही शानदार तरीके से। देखो भैया स्पीड में रिवीजन तो ऐसे ही हो सकता है और कोई तरीका नहीं है स्पीड में रिवीजन कराने का। अब तुमको स्पीड भी चाहिए, तुमको रिवीजन भी चाहिए। अब तुम चाह रहे हो कि सर मैं इसमें एक एक कॉन्सेप्ट भी समझाऊं, तो फिर वो रिवीजन थोड़ी हुआ, वो तो कॉन्सेप्ट वाली क्लास हुई। कॉन्सेप्ट वाली क्लास आपके लिए चली रही है, फिर उनको देखो क्या रहा है ए जेड बी वाई। और वैसे भी अब नया कुछ करने का काम समय बचा नहीं है, जो आपको आता है उसी को रिवाइज करो।
ए जेड बी वाई को लिखा जाए सी एक्स डी डब्ल्यू। आपसे पूछ रहा है ई वी एफ यू को आप क्या लिखोगे? सो ए से सी प्लस टू, ये माइनस टू, ये भी प्लस टू और ये माइनस टू। सो यहाँ पर प्लस टू कर दो, ये आपका हो गया जी, यहाँ माइनस टू कर दो, ये आपका हो गया क्या टी, ये प्लस टू कर दो, यहाँ पर हो गया एच, ये माइनस टू कर दो एस। तो जी टी एच एस आपका आंसर हो गया। क्या हो गया? जी टी एच एस, यानी कि ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर बन गया। अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है बेटा? मॉक टेस्ट जो सुबह में कराया था उसके आंसर की वो बेटा वहां पर मिल जाएगी आपको, टेलीग्राम ग्रुप में सब कुछ भेज दिया है मैंने, ठीक है। अब यहाँ देखिए कह रहा है बी सी एफ जी, कह रहा है बी सी एफ जी और इसको बोल रहा है एच आई एल एम, इसको बोल रहा है एच आई एल एम और आपसे कह रहा है एन ओ आर क्यू का क्या होगा, एन ओ आर क्यू का क्या होगा। अब आप देखो बी से एच गया मतलब प्लस का सिक्स, सी से आई गया प्लस सिक्स और ये भी प्लस सिक्स और ये भी प्लस सिक्स। सो यहाँ पर भी अब आप क्या कर दो, सब जगह प्लस सिक्स कर दो, यहाँ पर भी क्या कर दो प्लस सिक्स कर दो। चौदह छः बीस, बीस पर हो गया टी, पंद्रह छः इक्कीस पर हो गया यू, अट्ठारह छः चौबीस पर हो गया एक्स, सत्रह छः तेईस पर हो गया डब्ल्यू। तो टी यू एक्स डब्ल्यू कितना हो गया, टी यू एक्स डब्ल्यू, अर्थात ऑप्शन सी इसका आंसर हो गया। अगला देखो नेक्स्ट बनाओ क्या कह रहा है, करो। जो भी आप में से अब यूपीएसआई की तैयारी करेगा याद रखिएगा उन्नीस तारीख से आपकी क्लासेस शुरू कर दूंगा दोबारा से, उन्नीस फेब से। सो उन्नीस फेब सुबह आठ बजे से दोबारा से शुरुआत हो जाएगी, एक बार बहुत ही जानदार शानदार जोरदार तरीके से। कह रहा है pass, P A double S pass, कह रहा है P A double S pass, इसको कैसे लिखा जाए, इसको लिखा जाए क्यू बी डबल टी। और आपसे पूछ रहा है फेल को आप कैसे लिखोगे, आपसे कह रहा है फेल को आप कैसे लिखोगे, तो पी से क्यू, ए से बी, एस से टी और एस से टी, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो है वो आपका थ्रू आउट प्लस वन हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो है वो आपका थ्रू आउट प्लस वन हो रहा है। सो यहाँ पर आपका थ्रू आउट प्लस वन कर दीजिए सभी में, तो एफ का क्या हो जाएगा जी, ए का बी और जी बी जे एम केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है। सो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्या रहा है, ब्लॉक्ड को इस प्रकार लिखा जाए, सो O Z F M X S को क्या लिखा जाएगा, करिए फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा, बहुत ही स्पीड से, और जितनी स्पीड बन सकती है उतनी स्पीड बनाइए भाई। कह रहा है ब्लॉक्ड को ये लिखा जाए, कह रहा है blocked B L O C K E D, कह रहा है B L O C K E D, इसको क्या लिखा जाए, इसको लिखा जाए Y O L X P V W. So B Y L O L O C X K P E V D W, ये सभी क्या है, ये सभी जो है वो अपोजिट लेटर्स हैं।
ये सभी क्या है, ये सभी जो है वो आपके अपोजिट लेटर्स हैं। आपसे पूछा गया है इसका, देखिए क्या होगा। सो ओ का हो जाएगा एल, है ना, जेड का हो जाएगा A Z F U M N X C और एस एच। तो आपका आंसर हो गया लॉन्च, लॉन्च यानी कि ऑप्शन डी। आपका आंसर हो गया लॉन्च, लॉन्च यानी कि ऑप्शन डी इसका आंसर हो गया। करिए अगला देखिए, नेक्स्ट बनाइए, अगला देखिए नेक्स्ट है बनाइए कि अगले में क्या कह रहा है, करिए जल्दी से। कह रहा है एफ एच ई जे, कह रहा है F H E G, F H E G को क्या लिखा जाए, इसको लिखा जाए J L I K, J L I K. और आपसे कह रहा है पी आर ओ क्यू को आप क्या लिखेंगे, आपसे कह रहा है कि पी आर ओ क्यू को आप क्या लिखेंगे। सो एफ से जे गया मतलब आपका हो गया प्लस फोर, एल गया प्लस फोर, ये भी प्लस फोर और ये भी प्लस फोर। तो यहाँ पर सब में प्लस फोर आप कर दीजिए, आप यहाँ पर भी सब में क्या कर दीजिए, प्लस फोर कर दीजिए। तो सोलह चार बीस पर टी हो जाएगा, अट्ठारह चार बाईस पर वी हो जाएगा, पंद्रह चार उन्नीस पर एस हो जाएगा, सत्रह चार इक्कीस पर यू हो जाएगा। तो टी वी एस यू आपका आंसर होगा, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए नंबर एनालॉगी की अगर बात करूं तो सबसे पहले आपको प्राथमिकता का आधार पता होना चाहिए। अगर प्राथमिकता का आधार आपको पता होता है तो नंबर एनालॉगी के प्रश्न जो है वो कभी भी गलत नहीं होते। तो जो भी स्टूडेंट प्राथमिकता का आधार दिमाग में सेट रख करके नंबर एनालॉगी को करते हैं उनको कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आती किसी भी तरीके के प्रश्नों में, ठीक है। नंबर एनालॉगी में प्राथमिकता का आधार है, सबसे पहली प्राथमिकता प्राइम नंबर को, दूसरी स्क्वायर को, तीसरी क्यूब को, चौथी मल्टीप्लिकेशन को, पांचवी डिवीजन को, छठी एडिशन को, सातवीं सब्ट्रैक्शन को, आठवीं और नौवीं और लिख लीजिए, आठवीं और नौवीं हो जाती है ऑड वन आउट और even, odd odd even, odd number मतलब ऑड चली जाएंगी और फिर इवन चली जाएंगी, यानी कि यहाँ पर इन चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा, सही है। बाकी ये सारी चीज़ें मैं आपको पीडीएफ में दूंगा ही, सो आप दैट आप सॉल्व कर पाओ। पहला क्वेश्चन है इसका आपकी स्क्रीन पर बताइए। देखिए कह रहा है 107 का संबंध ग्यारह चार सौ उनचास से है, मतलब 107 की गुणा अगर मैं 107 से कर दूं तो ये आएगा। कैसे आएगा देखो, सात सत्तर उनचास का नौ कैरी चार सात जीरो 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 चार, सात एकम सात, सात एकम सात, सात सात चौदह, चौदह का चार कैरी एक, जीरो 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 एक, और ये हो गया आपका एक एकम एक, तो कितना हो गया ग्यारह चार सौ उनचास। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर 106 की मल्टीप्लाई 106 से, 106 की मल्टीप्लाई 106 से, छः छः छत्तीस का छः कैरी तीन, तीन जीरो तीन यानी कि तीन, छः कम छः, छः कम छः, छः छः बारह, बारह का दो कैरी एक, जीरो जीरो तो एक और एक ही कम एक, तो कितना हो गया ग्यारह दो सौ छत्तीस, यानी कि ऑप्शन सी इसका आंसर हो गया ग्यारह दो सौ छत्तीस। अगला देखो नेक्स्ट है, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ, अगले में क्या कह रहा है फटाफट से करो। इस क्लास में कोई ऐसा भी है जो आज नया आया है, जो आज पहली बार ही मेरे साथ क्लास में जुड़ा हो? देखो अब कह रहा है वन टू थ्री का संबंध वन सेवन टू एट से है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये कह रहा है कि बारह का क्यूब हर बार होगा, या वन टू थ्री लिखा है तो इसने बारह का क्यूब किया है, वन टू टू लिखा होता तो बारह का स्क्वायर हो रहा होता, वन टू फोर लिखा होता तो बारह की पावर चार हो रही होती। वो हम चेक करेंगे इससे, वन सेवन टू एट है क्योंकि ये बारह का क्यूब हो रहा है, लेकिन ये कब हो रहा है, जब यहाँ पर पावर तीन में दी गई है, यहाँ तीन दिया गया है तो यहाँ पर जो है यहाँ पर पावर आ रही है, यहाँ तीन दिया गया है तो यहाँ पर जो है यहाँ पर क्या आ रही है, यहाँ पर जो है ये पावर आ रही है। जबकि वो बात आगे देखोगे तो किसकी कर रहा है, वो आप आगे बात करोगे तो वो एक सौ बयालीस की बात कर रहा है। एक सौ बयालीस का मतलब हो गया वन फोर की पावर टू, क्योंकि यहाँ दो दिया है तो दो हिस्सा पावर में जाएगा, वहां तीन दिया तो तीन पावर में गया था, यहाँ दो दिया है तो दो पावर में जाएगा, वहां तीन दिया था तो तीन पावर में गया था, ठीक है। तो यहाँ जैसे ही चौदह की पावर दो करी आपका आंसर कितना बन गया, वन नाइनटी सिक्स बन गया। आपका आंसर कितना बन गया, वन नाइनटी सिक्स हो गया, यानी कि ऑप्शन सी इसका आंसर हो गया। चलो अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है। जो भी नए कैंडिडेट्स हैं जिन्हें कुछ भी नहीं आता, जिन्होंने बस फॉर्म भर दिया था और भूल चुके थे फॉर्म भर के, है ना, अब वो चाहते हैं कि भाई अभी हम हम भी पेपर दे आए, आपका दिल नहीं तोड़ूंगा, है ना। मैं ये नहीं, ये भी नहीं कहूँगा कि आप एग्जाम बिल्कुल निकाल ही लोगे, टॉप कर दोगे, लेकिन मैं आपका दिल भी नहीं तोड़ूंगा। अगली वैकेंसी आने वाली है जेल वार्डर की और यूपीपीएससी की। इस पेपर में जितना हो सकेगा अच्छा करके आइएगा। इन पाँच दिन रीजनिंग तो जितनी पढ़ सके मैक्सिमम पढ़िए, पढ़ा मैं रही हूँ, और पाँच दिन पढ़ने के बाद जाकर के पेपर दे के आइएगा, कुछ ना कुछ तो अच्छा होगा ही, ठीक है। चलिए तो ये कहा दिया आंसर इसका ग्यारह का संबंध तेरह सौ इकतीस से है। अब ग्यारह का क्यूब अगर मैं कर दूं तो वन थ्री थ्री वन कहलाएगा, लेकिन यहाँ पर क्यूब मैंने नहीं किया है, दिया नहीं गया था, वहां दिया गया था, यहाँ मैं कर रहा हूँ, दोनों में अंतर है। तो यहाँ बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस कोई आंसर मत देना, क्योंकि ये यहाँ पर क्यूब दिया गया है, मतलब वन थ्री थ्री वन क्या होता है, ग्यारह का क्यूब होता है, तो मुझे बारह का क्यूब करना पड़ेगा, और बारह का क्यूब जो है वो हो जाएगा आपका वन सेवन टू एट। बारह का क्यूब जो है वो हो जाएगा आपका वन सेवन टू एट, यानी कि ऑप्शन ए इसका आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट बनाओ जल्दी से। हाँ यहाँ बारह का क्यूब दिया है, वहां बारह, वहां चौदह का क्यूब अगर मैं करता, वैसे भी चौदह का क्यूब सत्ताईस सौ चौवालीस होता है, वैसे भी चौदह का क्यूब सत्ताईस सौ चौवालीस होता है, है ना, वहां पर दिया भी नहीं था चौदह का क्यूब, यार कैसे कर रहे थे, इक्कीस सौ चार तो वैसे भी नहीं होगा जो डी ऑप्शन पर जिद कर रहे थे। अब ये क्वेश्चन है चौदह तिया बयालीस और अट्ठारह तिया चौवन, जो यहाँ पर अट्ठारह आंसर देंगे वो सारे के सारे लाइन से गलत आंसर देंगे, मैं पहले ही बता दूंगा आपको, है ना। और ये बात मैं आपको इसीलिए बोला, पहले ही बता दूं कि अगर आप यहाँ पर अट्ठारह आंसर देंगे तो बिल्कुल गलत आंसर देंगे, क्योंकि जो ये लॉजिक लगा रहे हैं चौदह तिया बयालीस, उन्हें उनके लिए दुखद है कि अट्ठारह तिया छप्पन नहीं होता, अट्ठारह तिया बावन होता है। उनके लिए दुखद है, अट्ठारह तिया छप्पन नहीं होता, अट्ठारह तिया बावन होता है भैया।
क्या होता है, बावन होता है, वो चौवन होता, अट्ठारह तिया चौवन होता है, छप्पन नहीं होता, सॉरी वहां छप्पन दिया गया है ना, अट्ठारह तिया चौवन होता है, छप्पन नहीं होता। बावन तो पता नहीं कहाँ से आ गया, बयालीस को बावन लिख रहा हूं मैं, बयालीस लिखा था ना, वही बावन मेरे मन में चल रहा था। तो क्या हो गया, अट्ठारह तिया चौवन होता है और छप्पन नहीं होता। तो ध्यान दीजिएगा ये बात आंसर आप गलत दे रहे हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या करें, एक ये क्वेश्चन है और एक इसी तरीके का एक सिमिलर क्वेश्चन और है, मैं दिखा देता हूं आपको आके भविष्य के लिए भी ये वाला क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चंस कभी भी अगर एग्जाम में आते हैं, ऐसा क्वेश्चन अगर कभी भी एग्जाम में आता है तो एक ही पैटर्न होता है, बस उसको दिमाग में रखना है। सर वो पैटर्न क्या है, तो वो पैटर्न ये है सर, हमेशा ध्यान रखना कि अगर कभी भी ऐसा हो रहा है तो इसकी गुणा कर लो आपस में। क्या कर लो, तो इसकी जो है वो आपस में गुणा कर लो। जैसे चार दूनी आठ हो गया और चार प्लस दो कर दो कितना हो गया, छः हो गया। आठ और छः कितना हो गया, चौदह हो गया। ऐसे ही इस छप्पन पर आ जाओ, छप्पन की गुणा कर दो आपस में, कितना हो गया, छह पंजे तीस हो गया और पांच प्लस छः हो गया, तो पांच प्लस छः कितना हो गया, ग्यारह हो गया। टोटल कर दिया कितना हो गया, इकतालीस हो गया। तो इसका जो आंसर है वो बी ऑप्शन बनेगा। इसका जो आंसर है वो क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। सर फायरमैन का कोर्स भोपाल से किया है, बिल्कुल मिलेगी बेटा, भोपाल भारत का ही अभिन्न अंग है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट बनाइए। शरद यादव, बिल्कुल आपको फायरमैन की वैकेंसी में प्रेफरेंस मिलेगी अगर आपने फायरमैन का कोर्स किया हुआ है भोपाल से, तो भारत का ही अभिन्न अंग है भोपाल, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखिए अगला आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। चलिए बनाइए इसका आंसर जल्दी से। कह रहा है दो दशमलव दो पांच का संबंध है तेरह बटे चार से। भैया तेरह बटे चार, तेरह को चार से भाग किया कितना आया, चार तिया बारह, क्या शेष बचा, एक बचा, पॉइंट लगाया जीरो बढ़ाया, चार दूनी आठ, फिर कितना बचा, दो बचा, फिर जीरो लगाया, चार पंजे बीस, तो आप यहाँ पर कितना आ गया, शून्य आ गया। मतलब आप ये कह सकते हो कि दो दशमलव दो पाँच का जो संबंध है वो तीन दशमलव दो पाँच से है, अर्थात प्लस वन कर रहा है। क्या कर रहा है, प्लस वन कर रहा है। तो बात अलग है कि इसको डिवाइड की वैल्यूज में लिखा गया है। अब मैं यही चीज अगर यहाँ पर बोलूं आपसे क्या कि भैया 3.75 में अगर मैं प्लस वन करता हूं तो 4.75 चाहिए, मतलब यहाँ पर जो भी एक्स वाई वाई की वैल्यू होगी उसका जो मान है वो 4.75 होगा। अब वो देख लो एक्स बटा वाई किसका आ सकता है ऐसा, अब वो देख लीजिए एक्स बटा वाई जो है वो अब यहाँ पर किसका आ सकता है, सत्रह बटे चार, तो ये हो गया चार चौक सोलह, एक बचा पॉइंट लगा दो पाँच हो गया। ये देखो चार चौक सोलह, तीन बचा पॉइंट लगा जीरो, सात चौक अट्ठाईस, दो बचा जीरो लगा पाँच, सात पच्चे बीस, तो चार दशमलव सात पाँच। मुझे चाहिए भी चार दशमलव सात पाँच क्योंकि यहाँ यही चाहिए था। और ये आ रहा है कहाँ, ये आ रहा है ऑप्शन बी में। ये कहाँ आ रहा है, तो ये आ रहा है आपका ऑप्शन नंबर बी में। ये कहाँ आ रहा है, तो ये आ गया आपका ऑप्शन नंबर बी में। बहुत बढ़िया, एकदम उम्दा जिसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है, बनाओ। इस तरीके का एक क्वेश्चन मैं अभी आपको करा ही चुका हूं, मैं बता भी चुका हूं कि जो पैटर्न है वो आपके सेम रहते हैं, पैटर्न आपके नहीं बदलते हैं भाई कभी भी। पैटर्न जो है वो आपके सेम रहते हैं, पैटर्न कभी भी नहीं बदलते हैं आपके।
चलिए ये क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए जल्दी से। चलिए नहीं बेटा, कोई भी एग्जाम पैटर्न चेंज नहीं हुआ है। किसने कहा कोई भी पैटर्न चेंज नहीं हुआ है? अब यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है 142 का संबंध 15 से है, तो 142 का संबंध किससे है, 15 से। कैसे ला सकते हैं इसको, one into four into two, चार दूनी आठ, और ये कैसे हो सकता है, one plus four plus two, चार दो छः एक सात, आठ और सात कितना हो गया, पंद्रह हो गया, आठ और सात कितना हो गया, पंद्रह हो गया, ठीक है, आठ और सात कितना हो गया, पंद्रह हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं कर दूं इसको दो इंटू थ्री इंटू फोर कितना हो गया, तीन दूनी छः चौक चौबीस, है ना, और यहाँ पर क्या कर दूं, two plus three plus four, तो हो गया चार तीन सात और दो नौ, तो ये कितना हो गया चौबीस और नौ आपका तैंतीस, यानी कि थर्टी थ्री इसका आंसर हो गया, दैट इज ऑप्शन सी. क्या हो गया, थर्टी थ्री इसका आंसर हो गया, यानी कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, बनाइए। इसके बाद दूसरा चैप्टर शुरू हो जाएगा इस क्वेश्चन के बाद ही, है ना, बदल बदल देंगे क्वेश्चंस का पैटर्न को, मतलब चैप्टर बदलेंगे, इसके बाद ही बदल दूं या अभी दो क्वेश्चन और है, इसके बाद ही बदल दूंगा। बाकी क्वेश्चन तो मैं आपको वैसे भी डीपीपी में प्रोवाइड करूंगा ही, मतलब ये पीडीएफ तो मैं आपको दूंगा ही, आप सॉल्व कर लेना। अरे नहीं यार, ऐसा कोई भी एग्जाम पैटर्न नहीं बदला है, कोई भी ऑफिशियल नहीं आया। वो जो ऑफिशियल नोटिस है उसमें सेम एग्जाम पैटर्न है, उसमें कोई ऐसा नहीं है कि एग्जाम पैटर्न बदला है, बिल्कुल सेम है एग्जाम पैटर्न, सब फर्जी है, कोई पैटर्न में बदलाव नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखो बारह का संबंध एक सौ अड़तीस से है। अब बारह से अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो एक सौ चौवालीस बनेगा और मैं माइनस छः करूंगा तो एक सौ अड़तीस बनेगा। अब छः लाने के लिए मुझे बारह बटा दो करना पड़ेगा, छः लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, बारह बटा दो करना पड़ेगा। और अब यहाँ पर चौदह की बात आई, चौदह का स्क्वायर करोगे कितना आएगा, वन नाइन्टी सिक्स, माइनस कितना करना है, चौदह बटा दो, चौदह बटा दो मतलब सात माइनस करना है तो वन एटी नाइन बनेगा। कितना होगा, ऑप्शन सी होगा, वन एटी नाइन होगा। अगला देखो नेक्स्ट, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ। अगले में क्या कह रहा है, कह रहा है अट्ठारह का संबंध तीन सौ छह से है, तो अट्ठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस माइनस अट्ठारह कितना हो गया, तीन सौ छह हो गया। ऐसे ही तेईस का स्क्वायर, तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस माइनस तेईस कितना हो गया, पाँच सौ छः हो गया। तो यहाँ पर आंसर कितना आ गया, पाँच सौ छः आ गया, मतलब ऑप्शन नंबर ए आ गया। कितना आ गया, पाँच सौ छः।
509 नहीं आएगा, तेईस का स्क्वायर माइनस कर रहे हो ना तो पाँच सौ उनतीस होता है, उनतीस में से तेईस गए तो पाँच सौ छः आएगा। पाँच सौ नौ जो दे रहे हैं बिल्कुल गलत दे रहे हैं, पाँच सौ नौ नहीं होगा, पाँच सौ छः जो है वो आपका आंसर बनेगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, सोलह का संबंध एक सौ अट्ठाईस से कैसे होगा बताइए। सोलह का संबंध एक सौ अट्ठाईस से कैसे होगा, करिए जल्दी से आंसर। सोलह का संबंध एक सौ अट्ठाईस से कैसे बनेगा, हम सब जानते हैं सोलह का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर कितना होता है, सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन, डिवाइड बाई दो अगर कर दो कितना हो गया, एक सौ अट्ठाईस हो गया। अब यहाँ पर तीस का स्क्वायर नौ सौ, चौबीस का पाँच सौ छिहत्तर, पंद्रह का दो सौ पच्चीस, बीस का स्क्वायर चार सौ, चार सौ बटा दो यानी कि दो सौ, अर्थात यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन, डी ऑप्शन हो गया, दैट इज टू हंड्रेड. चलिए बहुत बढ़िया। अब इसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ ranking की। ठीक है, ranking को शुरुआत करता हूँ। ranking में तीन फॉर्मूले हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, बस उन तीन फॉर्मूलों पर, उन तीन फॉर्मूलों के इर्द गिर्द आपका पूरा ranking घूमेगा, यानी कि क्रम व्यवस्था घूमेगी इन तीन फॉर्मूलों के इर्द गिर्द। पहला formula total is equal to left plus right minus one, total is equal to left plus right minus one. क्या भैया, total is equal to left plus right minus one. दूसरा जो आता है वो आता है ओवरलैप केस, मतलब जो आता है वो आता है बिटवीन का केस, जब उनके बीच में लोगों की संख्या पूछ ले। किसकी बात करें, जब बात करें बिटवीन की, यानी कि लोगों के बीच की संख्या की। बिटवीन में दो चीजें होती हैं, दोनों चीजें आपको दिमाग में सेट रखनी है। पहली चीज होती है यदि वहां पर नॉर्मल केस बन रहा हो, पहली चीज होती है यदि वहां पर जो है वो नॉर्मल केस बन रहा हो, यदि वहां पर क्या हो रहा हो, नॉर्मल केस हो रहा हो। नॉर्मल केस का मतलब होता है कि जो टोटल की वैल्यू है वो बड़ी हो किससे, एल प्लस आर की कंबाइंड वैल्यू से। जो टोटल की वैल्यू है वो बड़ी हो किससे, एल प्लस आर की कंबाइंड वैल्यू से। तो अगर एल प्लस आर की कंबाइंड वैल्यू से बड़ी है किसकी वैल्यू, टोटल की वैल्यू, तब आपका टी जो है वो इक्वल टू हो जाएगा L plus R plus N. तब आपका टी यानी कि टोटल जो है वो हो जाएगा इसके बीच में। एन क्या होता है, एन होता है बिटवीन, मतलब उनके बीच में कितने छात्र हैं। दूसरा केस यहाँ पर आता है ओवरलैप का केस। दूसरा केस जो है वो यहाँ पर आता है ओवरलैप का केस। ओवरलैप के केस में क्या होता है कि जो टोटल है वो आपका छोटा हो जाता है एल प्लस आर से। जो टोटल है आपका वो छोटा हो जाता है किससे, एल प्लस आर से। जब अगर आपका टोटल एल प्लस आर से छोटा हो गया तो फॉर्मूला लगेगा T is equal to L plus R minus N minus two. तब आपका फॉर्मूला क्या लगेगा, तब आपका फॉर्मूला लगेगा T is equal to L plus R minus N minus two. तो ये दो फॉर्मूले होते हैं आपके। चलिए पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर।
अमन जायसवाल तुम हो ना गधे, एक होते हैं गधे जिसके ना सींग नहीं होते, तुम वही वाले गधे हो, ठीक है। कह रहा है कि सर क्यों बताएंगे कि पैटर्न चेंज हो गया, पैटर्न बता देंगे तो कोर्स कौन लेगा। गधे सुने आपने, बिना सींग वाले गधे, तो अमन जायसवाल आप वही हो। बताऊं क्यों? क्योंकि मैं तो पेड कोर्स दे ही नहीं रहा, मैं तो यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, है ना, समझे बात आप? मैं तो कहा ही नहीं अभी तक, समझ रहे हो। और दूसरी चीज, गधों के सींग नहीं होते। अब आप परेशान हो गए कि हाँ भाई सिलेबस में चेंज हो गया। अब आपको परेशान करने के लिए तो ये लोग बता देते हैं इस समय कि भाई सिलेबस में चेंज हो गया, है ना। और फिर आप पेपर में जब जाओगे तो आप पाओगे यार सिलेबस तो वही था, सर ने सही कहा था, गधे हम बन गए, बिना सींग वाले गधे, ठीक है। तो कोई यूपी कांस्टेबल के लिए सिलेबस में कोई चेंज नहीं है। जो ऑफिशियल नोटिस आया था वो अभी नहीं आया, वो रात आ गया था, मैंने रात में ही देख लिया था। अगर मुझे उसमें कुछ करना होता तो मैं आपको बता देता, अगर मुझे कुछ बताना होता ना उसमें चेंज आया है तो मैं सुबह ही बता देता या रात में ही बता देता। सेम है, कोई चेंज है ही नहीं। अब जब नहीं है तो क्या मैं जबरदस्ती वीडियो बना दूं, हो गया सिलेबस में बहुत बड़ा चेंज, हाय हाय चेंज हुआ। अबे जब चेंज ही नहीं है कहां से बना दूं वीडियो? सेम सिलेबस है, मैं जबरदस्ती में डराने के लिए वीडियो बनाऊं? उनका तो काम है वीडियो बना करके डराना बच्चों को, मेरा कोई काम थोड़ी ना है वीडियो बना के बच्चों को डराना। हाँ अमन जायसवाल जैसे जो गधे हैं उनकी बात अलग हो गई, ठीक है। चलो बाकी इस क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से। चलो भैया बाकी इस क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी से। ये पेपर निकालेंगे ना, यो पता नहीं सिलेबस है क्या। जब तुम्हें यही नहीं पता सिलेबस क्या है और तुम कह रहे हो बदलाव हो गया पैटर्न में, पेपर में क्या ही निकाल के आओगे तुम जब तुम्हें सिलेबस ही नहीं पता, पैटर्न ही नहीं पता, तुक्के ही लगा के आओगे, ए बी सी डी करोगे बेटा, लिख कर ले लो। कह रहा है पेड़ों की एक पंक्ति में पंक्ति के दोनों छोर से एक पेड़ सातवें स्थान पर है। अब भैया मुझे ये पता है कि एल की वैल्यू भी कितनी है, सेवन है, और आर की वैल्यू भी कितनी है, सेवन है। तो टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, L plus R minus one. T is equal to क्या हो जाएगा, L plus R minus one. क्या हो जाएगा, L plus R minus one. तो यानी कि seven plus seven minus one, सात सात चौदह, चौदह में एक गया, बचा कितना, तेरह। तो आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी हो गया। आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी हो गया, ठीक है। यहाँ पर हाँ टोटल पर्सन्स की वैल्यू पूछी गई थी, सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए।
अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए करिए कि अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। समय बहुत कम है, किसी भी बकैती के चक्कर में मत पड़ो। रात जो नोटिफिकेशन आया था है ना, इसका यूपीपीआरबी का, मतलब उत्तर प्रदेश प्रोन्नति बोर्ड का, उसमें कहीं से कहीं तक ये नहीं लिखा है सिलेबस में कोई चेंज हुआ है, कोई चेंज नहीं है। जो तुमने जहां भी पढ़ा हो, मैं नहीं कह रहा मेरे से पढ़े होगे, मुझसे तो तुम दस बीस हजार बच्चे पढ़े होगे, बाकी तो लाखों में कहीं और ही पढ़ रहे हो ना, उनके भी उन्हें भी जाके बता दो भैया सिलेबस में कोई बदलाव नहीं है, है ना, हमारा उल्लू ना बनाओ इस टाइम। शब्द मैं कुछ और लेना चाहता हूँ, एक सम्मानित प्लेटफॉर्म पे खड़ा हूँ, ले नहीं सकता, है ना, बाकी समझ तो आप भी गए होगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। चलो तो कह रहा है यदि आप एक पंक्ति में एक छोर से नौवें व्यक्ति है और दूसरे छोर से ग्यारहवें व्यक्ति है तो कतार में कुल कितने व्यक्तियों की संख्या बताइए कितनी है। तो कतार में कुल व्यक्तियों की संख्या आपसे पूछिए कितनी होगी बताइए। तो यहाँ पर आप एक तरफ से कितने हो, आप एक तरफ से नौवें व्यक्ति हो, यानी कि टी इज इक्वल टू क्या हो जाना है, L plus R minus one. एक तरफ से नौवें व्यक्ति हो, दूसरे तरफ से ग्यारहवें व्यक्ति हो, माइनस वन। सो नौ प्लस ग्यारह बीस माइनस एक कितना हो गया उन्नीस। तो यहाँ पर जो आंसर हो गया वो आपका ऑप्शन बी हो गया, दैट इज नाइनटीन. चलिए अगला देखिए नेक्स्ट है बनाइए, अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। कह रहा है पेड़ों की एक पंक्ति में एक पेड़ बाएं छोर से सातवें, यानी कि T is equal to L plus R minus one. कह रहा है एक छोर से सातवें यानी कि एल की वैल्यू सात है और दाहिने छोर से चौदहवें माइनस वन, सात और चौदह इक्कीस हो गया, इक्कीस माइनस एक यानी कि बीस। तो आपका आंसर कितना हो गया option C that is twenty. Twenty जो है वो इसका राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है बनाओ, अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है बनाओ। फास्ट रिवीजन करना है तो इस क्लास में बने रहिए, आपको इधर उधर की बकैती करनी है तो जहां पर वो चल रही है वहीं चले जाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि इस क्लास में जो बना रहेगा वो अपना रिवीजन करके ले जाएगा। जिसको ये पढ़ रही है, अरे वो बता रहे हैं सिलेबस में चेंज हो गया, वो बहुत बड़े चैनल है, तो वो झूठ भी बहुत बोलते हैं, उनसे बड़ा झूठ कोई नहीं बोलता यहाँ पर, सब जानते हैं इस बात को, ठीक है। चलो करो ये क्वेश्चन का आंसर। कह रहा है सुदेश ने शीर्ष से सातवां और नीचे से अट्ठाईसवां स्थान हासिल किया, यानी कि टी इज इक्वल टू कितना हो गया L plus R minus one, तो seven plus twenty eight minus one, तो ये हो गया आपका कितना पैंतीस, पैंतीस में एक गया यानी कि चौंतीस। तो आपका आंसर कितना होगा ऑप्शन ए होगा। क्या होगा ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट बताओ, अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है बताओ। अब आपकी पंद्रह तारीख तक जो है ना वो सेम यही क्लास आपकी चलने वाली है, याद रखिएगा। पंद्रह तारीख तक जो है आपकी यही क्लास जो है वो सेम चलेगी, ठीक है।
सही है, पंद्रह तारीख तक जो है वो आपकी सेम यही क्लास चलेगी, फिफ्टीन तक। सोलह को छुट्टी करूंगा, आप सीधे पंद्रह तक सारे चैप्टर रिवाइज करा दूंगा, दो दो तीन तीन करके। क्या रहा है अरुण इकतीस छात्रों की कक्षा में, यानी कि टी इज इक्वल टू कितना है, इकतीस है, तो यहाँ पर कह रहा है सत्रहवें स्थान पर है। एल की वैल्यू कितनी है, सत्रह है, तो टी इज इक्वल टू कितना हो गया, L plus R minus one हो गया। टी की वैल्यू इकतीस हो गई, एल कितना हो गया सत्रह प्लस आर माइनस वन हो गया, तो आर की वैल्यू कितनी हो गई सोलह बची, यानी कि इकतीस माइनस सोलह। तो यहाँ पर जो है वो आपका कितना आ गया, पंद्रह आ गया, अर्थात ऑप्शन बी आ गया। यहाँ पर कितना आ गया आपका, पंद्रह आ गया, अर्थात ऑप्शन बी जो है वो इसका करेक्ट आंसर बन गया। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है बनाओ। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है बनाओ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, करो जल्दी से। पांच दिन में सभी चैप्टर्स का रिवीजन करना है ना, शानदार करके करा दूंगा, फिक्र मत करो। रेगुलर इस क्लास को लो, सारे चैप्टर्स रिवाइज करा दूंगा, कोई चैप्टर छोड़ूंगा ही नहीं रिवीजन से। अब यहां देखो क्या रहा है, लोगों की एक पंक्ति में मनु पंक्ति के निचले छोर से सातवें स्थान पर है। देखो लोगों की एक पंक्ति में मनु जो है वो पंक्ति के निचले छोर से कितने स्थान पर है, सातवें स्थान पर है। कह रहा है श्रेय मनु से दस स्थान ऊपर है, तो कहीं पर जो श्रेय होगा, श्रेय जो होगा वो मनु से दस स्थान ऊपर है। मैं ये कह सकता हूं कि श्रेय जो है वो नीचे से सत्रहवें स्थान पर है, भाई सात ही हो गया, दस ही हो गया, तो दस प्लस सात यानी कि नीचे से सत्रहवें स्थान पर हो गया। ठीक है, अगर श्रेय ऊपर से आठवें स्थान पर है, कह रहा है श्रेय जो है ऊपर से कितना है, ऊपर से जो है वो आठवें स्थान पर है, तो बताना इस पंक्ति में कितने लोग हैं। आपको बताना क्या है, तो इस पंक्ति में कितने लोग हैं। अब देखिए टी इज इक्वल टू क्या कहेंगे, L plus R minus one. अब नीचे से इसका स्थान मुझे पता है एल हो गया सेवनटीन, ऊपर से इसका स्थान आर हो गया एट, तो seventeen plus eight minus one यानी कि हो गया सोलह और आठ चौबीस। तो यहाँ पर कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो गई, चौबीस हो गई, अर्थात ऑप्शन सी। कुल व्यक्तियों की संख्या जो है वो चौबीस हो गई, अर्थात ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताओ। आज मैंने अभी अभी ना एक पराठा खा लिया, मुझे लगता है उस पराठे ने ना अंदर का पूरा सिस्टम हिला दिया, दुख रहा है पेट, ऐसा दर्द कर दिया इसने। मैम की आपकी तबीयत खराब है, उनको फीवर हो रखा है, तो खाना बना नहीं था, मैं रूम घर पे गया नहीं। फिर फिर मैंने क्या किया, मैंने बस ऑफिस के बाहर ही एक पराठा खा लिया अभी। और भाई साहब अब वो पराठा मेरे पेट में ऐसा दर्द कर रहा है ना, मुझे ही समझ में आ रहा है।
चलो ये क्वेश्चन देखो, कह रहा है पचपन बच्चों के कक्षा में बिलाल का स्थान नीचे से ग्यारहवां है। अब बिलाल जो है वो नीचे से ग्यारहवें स्थान पर है। बिलाल भाई क्या है, नीचे से ग्यारहवें स्थान पर है। कह रहा है सैलमोन बिलाल से नौ स्थान ऊपर है, तो मतलब सैलमोन भाई बिलाल से नौ स्थान ऊपर है। ये कौन है, ये अपने सैलमोन भाई, है ना। कह रहा है कि ऊपर से सलमान भाई का स्थान बताइए क्या है। कह रहा है ऊपर से सलमान का स्थान क्या है ये बताना है। और प्यारा क्वेश्चन है सर, है ना। देखो यहां से स्थान बताना है कितना होगा, अगर यहां से मुझे पता चल जाए तो काम बन जाएगा, है ना। ये नौ है, ये ग्यारह है, तो ग्यारह प्लस नौ यानी कि ये हो गया आपका बीस, ठीक है। तो आप क्या होगे, एल कितना है ट्वेंटी, और टोटल आपको दिया गया है L T is equal to L plus R minus one, total दिया गया है बावन बच्चों की कक्षा में, यानी कि यहाँ पर टोटल बताया गया है कितना, टोटल बताया गया है आपको बावन, fifty two is equal to L कितना हो गया twenty plus R minus one, so R इधर गया कितना हो गया फिफ्टी टू माइनस नाइनटीन, तो ये हो गया बारह में दो गए तीन बचे, चार में एक गया तीन बचे, तो कितना आ गया थर्टी थ्री आ गया, अर्थात ऑप्शन बी इसका राइट आंसर आ गया। ऑप्शन बी जो है वो इसका करेक्ट आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, बनाओ, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, करिए। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है सुरेश उनतालीस छात्रों की कक्षा में अशोक से सात स्थान आगे है। सुरेश उनतालीस छात्रों की कक्षा में अशोक से सात स्थान आगे है। अशोक का स्थान अंतिम से सत्रहवां है। तो ऐसे मान लो कि दद्दा अशोक यहाँ बैठा था और ये अंतिम से सत्रहवां था और सुरेश इससे सात स्थान आगे है, तो सात स्थान आगे आ जाओ, सात स्थान आगे आ जाओ, यानी कि यहाँ पर सुरेश को ले आओ। तो मैं ऐसा कहता सकता हूँ कि सुरेश यहाँ से जो है कितना हो गया सत्रह प्लस सात यानी कि चौबीस, तो एल की वैल्यू कितनी हो गई सत्रह प्लस सात अर्थात चौबीस, ठीक है। और बताना क्या है आपको, शुरुआत से सुरेश का स्थान क्या था, यानी कि ये आप मान लो आपको निकाल के देना है ये। So T is equal to L plus R minus one, T की वैल्यू कितनी है, टी की वैल्यू है थर्टी नाइन, एल कितना है ट्वेंटी फोर माइनस वो प्लस आर माइनस वन, ये हो गया twenty three. So R is equal to हो गया थर्टी नाइन माइनस ट्वेंटी थ्री यानी कि सिक्सटीन, ये कितना हो गया ऑप्शन ए हो गया यानी कि सिक्सटीन हो गया। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताओ। सर जी नॉर्मल ओवरलैप केस समझ नहीं आता, अभी कराऊंगा बेटा क्वेश्चन, क्यों फिक्र कर रहा है, अभी कराऊंगा। ये क्वेश्चन आपको अपने आप करना है होमवर्क के तौर पर। इस क्वेश्चन का आंसर करो, इस क्वेश्चन का आंसर करो, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। दीप व्लॉग भाई तीन महीने बाद बताऊंगा।
ये क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कह रहा है एक परीक्षा में राहुल ने ग्यारहवां स्थान प्राप्त किया और वह उत्तीर्ण होने वालों में नीचे से सैंतालीसवें स्थान पर थे। तो यानी कि यहाँ से पास होने वाले स्टूडेंट की संख्या निकल गई। पास होने वाले में कितने थे, ऊपर से ग्यारहवां था, नीचे से सैंतालीसवां था, दो बार गिना गया तो माइनस एक कर दो, यानी कि कितना हो गया सत्ता सत्तावन बच्चे क्या हुए, पास हुए। सत्तावन बच्चे क्या हुए सर, पास हुए। 57 स्टूडेंट्स क्या हो गए यहाँ पर आपके, पास हो गए। फिर उसके बाद देखो क्या कह रहा है, उसके बाद कह रहा है कि तीन छात्र परीक्षा के लिए उपस्थित नहीं हो सके, यानी कि नॉट अपीयर. नॉट अपीयर वाले कितने हुए, जीरो तीन। और कह रहा है एक छात्र फेल हुआ, और फेल वाला कौन हो गया, फेल हो गया आपका एक। टोटल कर लो, तीन और एक चार और सत्तावन कितने हुए, इकसठ। सो इकसठ क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बनाओ। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बनाओ। डाउट भेजना है मुझे टेलीग्राम पर भेज देना, जितनी कोशिश हो सकती है मैं बताता हूं। लगभग 1400 मैसेज मेरे पास आ गए थे, लेकिन मैंने फिर भी जितनी कोशिश हो पाई सभी के डाउट्स को बताया है, है ना। चलिए फिलहाल ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहा है, कर दीजिए इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट से बताइए। कह रहा है कि एक कक्षा में राजन को ग्यारहवां स्थान मिला और वह लड़कों की सूची में वह लड़कों की सूची में सबसे नीचे से इकतीसवें स्थान पर रहा। तो यानी कि पास होने वाले व्यक्तियों की बात करूं तो ग्यारहवां स्थान मिला और लड़कों की सूची में नीचे से इकतीसवें स्थान पर रहा, माइनस वन। ये कितना हो गया, टोटल हो गया फोर्टी वन, यानी कि पास होने वाले व्यक्तियों की संख्या कितनी हो गई, इकतालीस हो गई। तीन लड़कों ने परीक्षा नहीं दी, अर्थात नॉट अपीयर जो है वो कितने हो गए, जीरो थ्री हो गए। और कह रहा है कि एक बच्चा असफल रहा, है ना, एक क्या रहा, फेल रहा, फेल जो है वो एक रहा, यानी कि असफल रहा। तीन और एक चार और इकतालीस कितना हो गया, पैंतालीस जो है वो आपका आंसर हो गया, पैंतालीस जो है वो आपका आंसर हो गया। ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर बन गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, स्थान बदलने वाला प्रश्न। इसको मैं ट्रिक से आपको सिखा दूंगा, वही ट्रिक आपको दिमाग में रखनी है। मिलाल बहुत बढ़िया, पचास प्लस अगर कांस्टेबल में आप रीजनिंग में ले जा रहे हो तो उससे बढ़िया कोई हो नहीं सकता। चलो अब ये क्वेश्चन देखो, कह रहा है लड़कों की एक पंक्ति में, इसकी मैं ऐसी बेहतरीन ट्रिक आपको लिखवा रहा हूं, हमेशा के लिए उसको याद रखना, वो ट्रिक कभी भूलनी नहीं है, वो ट्रिक हमेशा दिमाग में होनी चाहिए। कह रहा है कि लड़कों की एक पंक्ति में यदि ए जो बाईं ओर से दसवें स्थान पर है, जब भी बदलने वाले क्वेश्चन आ जाए, जब भी क्वेश्चन में आपको इंटरचेंज शब्द दिखाई दे जाए, जब भी क्वेश्चन के आंसर, क्वेश्चन के अंदर आपको इंटरचेंज जो शब्द है वो आपको देखने लग जाए तो यहाँ पर आप एक तरफ एल लिख दीजिएगा और एक तरफ आर लिख दीजिएगा। कह रहा है तो ए बाईं ओर से दसवां है, ए कितना है, बाएं से दसवां है। बी जो दाईं ओर से नवें स्थान पर है, बी दाईं ओर से नवें स्थान पर है, वे अपने स्थान एक दूसरे से बदल लेते हैं, तो ए बाईं ओर से पंद्रहवां हो जाता है। ए कितना हो जाता है, ए बाईं ओर से पंद्रहवां हो जाता है। कह रहा है पंक्ति में कितने लड़के हैं ये आपको बताना है, कुल लड़कों की संख्या पूछेगा। जब भी आपको ऐसे लिखना है केवल इतनी जानकारी लिखनी है, यहां पर देखना है कितने का अंतर है, तो आप क्या होगे, पांच का। यहां पर भी वो पांच ऐड कर दो तो नौ और पांच कितना हो गया, चौदह हो गया। यहां पर भी पांच बढ़ा दो तो नौ और पांच कितना हो गया, तो नौ और पांच जो है वो आपका ये चौदह हो गया। फिर इन दोनों को इंटरचेंज देखो, टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, L plus R minus one हो जाएगा। यहां पर देखो कितना हो गया, चौदह प्लस दस माइनस एक, और यहां पर देखो तो पंद्रह प्लस नौ माइनस एक, मतलब दो क्रॉस वाइज वाले कोई भी लेकर के उनको जोड़ दो, दो क्रॉस वाइज वाले कोई भी लेकर उनको जोड़ दो, कितना हो गया, दस और चौदह, चौबीस माइनस एक यानी कि तेईस। टोटल व्यक्ति पूछे गए थे, टोटल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, तेईस। किस किस को यह तरीका नहीं आता? पानीपत का युद्ध, जियो का फाइबर वो लगवा ले, केबल वाला कनेक्शन, ठीक है। तो ये वाला तरीका किस किस को नहीं आता, आप में से कौन से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको ये तरीका नहीं आता है? आता है, बहुत बढ़िया, आता है तो बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं आता वो सीख लो यार ये तरीका, है ना। ये तरीका बहुत सरल है, इस तरीके को अगर आप अपनाओगे तो बहुत सरलता से क्वेश्चन हो जाएंगे, नहीं तो वही बाबा आजम के ज़माने का तरीका अपनाओगे, पहले इसे बैठाओगे, फिर उसे बैठाओगे, फिर इसे यहाँ लाओगे, फिर इसे यहाँ लाओगे, फिर इसका टोटल निकालोगे, फिर इसका टोटल निकालोगे, दोनों को जोड़ोगे, फिर माइनस वन करोगे। इतना बड़ा तरीका कौन अपनाता है भाई? ए भाई इतना बड़ा तरीका नहीं अपनाते ऐसे क्वेश्चंस के लिए। ऐसे क्वेश्चंस को तो मैं जैसे बता रहा हूँ ऐसे ही करते हैं। एक क्वेश्चन और देखो इसमें का आराम से समझ में आ जाएगा, बताओ। एक क्वेश्चन और देखो इसमें का आराम से समझ में आ जाएगा, बताओ। हाँ दोबारा बता रहा हूँ ये तरीका, मतलब दोबारा क्या, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, इस क्वेश्चन में ये तरीका समझा देंगे। बेटा कंप्यूटर की क्लास अभी यूट्यूब पर कोई नहीं चल रही है। <clears throat> ए ए तुम लोग ना वंस मोर मत लिखा करो, मैं सच बता रहा हूँ। तुम ये भले लिख दिया करो सर एक बार और बता दो, वंस मोर लिखते हो ना तो ऐसी वाली फीलिंग चल रही है कि मैंने गाना गाया और बहुत ही अच्छा गाना मैंने गा दिया कि सर वंस मोर, एक गाना और होना चाहिए।
प्यार से ये लिख दिया करो तो दोबारा से बता दो, ठीक है। चलो करो इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से। कह रहा है कि लड़कियों की एक पंक्ति में राम्या बाएं से पांचवें। क्वेश्चन देखो, जिसको नहीं आता वो समझना। हमें चाहिए क्या क्या, हम एक तरफ तो लेफ्ट लिखेंगे, एक तरफ राइट लिखेंगे। हम एक तरफ लेफ्ट वाली एंटिटीज लिखेंगे, हम एक तरफ राइट वाली एंटिटीज लिखेंगे। क्या लिखेंगे? एक तरफ लेफ्ट वाली, एक तरफ राइट वाली। क्वेश्चन में क्या रहा है, राम्या बाएं से पांचवें। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है राम्या बाएं से पांचवें, यानी कि लेफ्ट के नीचे कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। और प्रिया दाएं से छठे, और प्रिया दाएं से छठे, यानी कि इसके नीचे कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। जब वे अपने पदों का आदान प्रदान करते हैं तो राम्या बाईं ओर से तेरहवीं हो जाती है। तो राम्या क्या हो जाती है, बाईं ओर से तेरहवीं हो जाती है। तो यानी कि यहां पर इसके नीचे तेरह। कह रहा है दाईं ओर से प्रिया की स्थिति क्या होगी। अब यहां पर बस प्रिया की स्थिति बतानी है, दाएं से कितनी होगी। इतना तो आप लिख लोगे ना, हाँ जी, इतना तो आप लिख लोगे ना चीजों को देख करके, बस इतना ही लिखना बहुत जरूरी है। जैसे ही आपने ये लिख लिया, अब बात क्लियर हो गई क्या कि भैया यहां से यहां गए थे प्लस पांच हो रहा था, क्या हो रहा था, प्लस पांच हो रहा था। यस और नो, इन दोनों में कितना अंतर, सॉरी प्लस आठ, इन दोनों में कितना अंतर, प्लस आठ हो रहा था, पांच नहीं प्लस आठ हो रहा था। इन दोनों में कितना अंतर, प्लस एट का, आठ का अंतर हो रहा है। तो जितना यहां पर अंतर है उतना ही यहां पर कर दो, छह से आठ ऐड कर दो, कितना हो गया, आठ और छह चौदह। यही पूछा गया है, इसकी स्थिति कितनी होगी, आंसर कितना हो गया, चौदह हो गया। जिनका अट्ठारह आ रहा है, आपने गलती बताई कहां करी, आपने टोटल वैल्यू निकाल दी। वो आपसे टोटल वैल्यू नहीं पूछ रहा, वो आपसे टोटल वैल्यू नहीं पूछ रहा। हे प्रभु क्या बात है, बहुत बढ़िया सत्येंद्र भाई, मजा काट दिया रे तुमने भैया। कह रहा है चालीस में से उनतालीस सही करके आया हूँ रेडियो ऑपरेटर में, गजब भाई। ये वाला जो जुनून है ना, ये सच में बिल्कुल एकदम शानदार, जानदार, धुआंधार है। तो अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, इसका आंसर करो जल्दी से, करिए इस क्वेश्चन का आंसर। अच्छा दूसरी चीज ये है कि अगर यहां पर आपसे टोटल पूछ लेता, अगर यहां से आपसे टोटल पूछता तो आप क्या करते, L plus R minus one करते। अब वो कैसे निकालते, इन दोनों को क्रॉस वाइज लेते और इन दोनों को भी क्रॉस वाइज लेते, यानी कि ये हो जाता आपका तेरह प्लस छह माइनस एक, ये हो जाता आपका पांच प्लस चौदह माइनस एक। तो आंसर दोनों में कितना आता, अट्ठारह आता। अट्ठारह जो है वो टोटल वैल्यू होती, अट्ठारह क्या होती है, अट्ठारह जो है वो टोटल वैल्यू होती है, अट्ठारह क्या हो जाती, वो आपकी टोटल वैल्यू हो जाती है। अब आ गया समझ में सभी को ये मेथड? हाँ जी एक बार बताओ जल्दी से, आ गया सभी को ये मेथड क्लियर हो गया? Is this method clear to everyone? जल्दी बताओ भाई कि क्लियर हुआ या नहीं हुआ। क्या बात है, बहुत बढ़िया।
शानदार। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताओ बेटा ये क्लास अब रोज रहेगी। देखो ये क्लास जो है वो अब आपकी रोज रहेगी, सुबह सुबह तो जो चलती है चलेगी, सुबह आठ बजे मॉडल पेपर चला ही रहा हूं, है ना, सुबह आठ बजे मैं आपको मॉडल पेपर करवा ही रहा हूं, तो सुबह आठ बजे आप मॉडल पेपर जरूर अटेंड करें, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो दोपहर वाली क्लास है, ये दोपहर में एक बजे से तीन तक, एक से तीन तक ये डेली आपकी रहेगी टॉपिक वाइज रिवीजन, ये आपकी डेली रहेगी क्या, टॉपिक वाइज रिवीजन, ठीक है। तो ये आपका डेली रहेगा टॉपिक वाइज रिवीजन, ध्यान दीजिएगा इस बात पर। जैसे ये क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन था, कोई बदलाव नहीं है, नाम बदले मैंने, है ना, काम्या और राम्या की जगह बस प्रीति हो गई यहाँ पर, है ना। तो एल और आर, काम्या बाएं से पांचवें, प्रीति दाएं से छठे स्थान पर, जब वे अपने आदान प्रदान करती है तो काम्या बाएं ओर से तेरहवीं हो जाती है, प्रीति की दाएं से बतानी है क्या होगी। यहाँ पर अंतर कितना आया, प्लस आठ का आया, तो यहाँ पर भी प्लस आठ किया, कितना हो गया, चौदह हो गया। आंसर कितना हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, बताइए कि अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, करिए। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, बताइए कि अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, करिए। और इन सभी क्वेश्चंस की, इन सभी क्लासेस की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल ही जाएगी। चलिए क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है लड़कियों की एक पंक्ति में नित्या और सुकन्या क्रमश दाहिने छोर से नौवें स्थान पर, यानी कि आर की वैल्यू कितनी हो गई, नौ हो गई, और बाएं छोर से दसवें स्थान पर, और एल की वैल्यू कितनी हो गई, टेन हो गई। यदि वे अपने स्थानों को बदल देते हैं तो नित्या, यदि वे अपने स्थानों को बदल लेते हैं तो नित्या और सुकन्या क्रमश दाएं से सत्रहवें, दाएं से सत्रहवें और बाएं से अठारहवें और बाएं से अठारहवें हो जाते हैं। पंक्ति में कितनी लड़कियां हैं, कोई भी क्रॉस ले लो, टोटल निकाल दो, है ना। टी इज इक्वल टू क्या होता है, L plus R minus one होता है, यानी कि अट्ठारह प्लस नौ माइनस एक या फिर दस प्लस सत्रह माइनस एक। तो यहाँ पर आपका आंसर कितना हो गया, तो हो गया सत्ताईस माइनस एक यानी कि छब्बीस। तो आंसर होगा option C, that is twenty six. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, इसका आंसर आप उसमें मैं आपको टेलीग्राम पर दे ही दूंगा पीडीएफ। ये भी हो जाएगा, ये भी मैं आपको वहीं दे दूंगा, ये भी हो जाएगा, यहां से करते हैं, एक second. What are the total number of students पूछ रहे हैं, ये तो हो गया। ये वाला देखो यहाँ पर, अब आती है बात बिटवीन की। अब आ गई बात बिटवीन की। मैंने कहा था बिटवीन परेशान करता है, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिनको बिटवीन परेशान करता है। काव्या पढ़ ले लड़की पढ़ ले, ठीक है।
तो यहाँ पर मैंने आपसे कहा था बिटवीन जो है वो आपको क्या करता है, परेशान करता है। अब बिटवीन परेशान कैसे करता है, देखो कह रहा है लड़कों की एक पंक्ति में रवि बाएं छोर से नवे स्थान पर है। कह रहा है लड़कों की एक पंक्ति में रवि बाएं छोर से नवे स्थान पर है, कौन है, रवि है। और कह रहा है प्रवीण दाएं छोर से पांचवें स्थान पर है, और प्रवीण जो है वो दाएं छोर से पांचवें स्थान पर है, तो ये प्रवीण है, है ना, बाएं दाएं छोर। यदि रवि और प्रवीण के बीच सात लड़के हैं तो कुल व्यक्ति बताने इस पंक्ति में कितने होंगे। देखिए सबसे पहली चीज है, अगर यहाँ पर न्यूनतम शब्द का उपयोग नहीं किया गया है तो आप ओवरलैप केस लगाने का सोचेंगे भी नहीं। आप क्या लगाएंगे, आप लगाएंगे नॉर्मल केस। नॉर्मल केस को कैसे यूज करेंगे, आप कहेंगे कि अगर नॉर्मल केस है, ओवरलैप नहीं है, तो नॉर्मल केस है, तो आप क्या करोगे, T is equal to L plus R plus N. कितना है, नौ प्लस सात प्लस पांच, सात पांच बारह नौ इक्कीस, खत्म, आंसर ऑप्शन सी। अगला देखो नेक्स्ट है, अगला देखो नेक्स्ट बनाओ क्या कह रहा है, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ, अगले में क्या कह रहा है, फटाफट से करो। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, नेक्स्ट बनाओ, अगले में क्या कह रहा है। कह रहा है किसी पंक्ति में राम बाएं से पच्चीसवें और तथा श्याम दाएं से उन्नीसवें स्थान पर है और उनके बीच पांच व्यक्ति हैं, तो कम से कम, जब भी कम से कम यानी कि मिनिमम की बात करता है तो मिनिमम में फॉर्मूला लगता है ओवरलैप केस का। यह हमेशा याद रखना, अगर आपको मैक्सिमम निकालना है तो मैक्सिमम में फॉर्मूला लगेगा नॉर्मल केस का, मैक्सिमम में फॉर्मूला लगेगा नॉर्मल केस का। नॉर्मल केस का फॉर्मूला होता है T is equal to L plus R plus N. और अगर आपको मिनिमम निकालना है, अगर आपको मिनिमम निकालना है तो फॉर्मूला लगेगा ओवरलैप केस का। ओवरलैप केस का फॉर्मूला होता है T is equal to L plus R minus N minus two. अब यहाँ पर वो न्यूनतम की बात कर रहा है यानी कि मिनिमम की बात कर रहा है, तो कह रहा है कि राम बाएं से पच्चीसवें और तथा श्याम दाएं से उन्नीसवें स्थान पर है, उनके बीच पांच व्यक्ति हैं, तो ये आपका मिनिमम हो जाएगा कितना, सात, यानी कि पच्चीस प्लस बारह, तो पच्चीस और बारह कितना हो गया, सैंतीस। तो यहाँ पर न्यूनतम व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, सैंतीस हो जाएगी। यहाँ पर न्यूनतम व्यक्ति पूछे गए हैं तो न्यूनतम व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, सैंतीस, यानी कि थर्टी सेवन हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, कह रहा है लड़कों की एक पंक्ति में विजय बाएं छोर से दसवें स्थान पर है और विक्रम दाएं छोर से सातवें स्थान पर है। बताओ, कह रहा है लड़कों की एक पंक्ति में विजय बाएं छोर से दसवें स्थान पर है, तो बाएं छोर से दसवें स्थान पर है और विक्रम दाएं छोर से सातवें स्थान पर है। अगर विजय और विक्रम के बीच ग्यारह लड़के हैं तो आपको बताना है कितने लड़के होंगे। अब न्यूनतम शब्द नहीं है तो आपको नॉर्मल केस लगाना है, यानी कि L plus R plus N कितना हो जाएगा, ten plus seven plus eleven, तो सत्रह और ग्यारह कितना हो गया, अट्ठाईस हो गया। सत्रह और ग्यारह कितना हो गया, अट्ठाईस हो गया, यानी कि ऑप्शन ए आपका आंसर हो गया।
ठीक है, अब बताइए, करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से, फटाफट से देखिए। अब देखिए, अब आपके पास जब टोटल व्यक्ति दिए गए हैं तो आपको ये कैसे पता चलेगा कि इसमें नॉर्मल केस का फॉर्मूला लगाना है या इसमें ओवरलैप केस का फॉर्मूला लगाना है? बताओ, इसमें नॉर्मल केस का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा या ओवरलैप केस का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, ये कैसे पता चलेगा बताओ भाई। तो ये पता कैसे चलेगा बताइए, ये कैसे पता चलेगा कि नॉर्मल केस का फॉर्मूला लगाना है या ओवरलैप केस का फॉर्मूला जो है वो लगाना है? बताओ जल्दी से, फटाफट से बताओ। मैं बताता हूं कैसे चलेगा, देखो सीख लो। अगर आपसे वो पूछेगा इनके बीच कितने लोग हैं, सबसे पहले आप क्या लिखोगे, यहाँ पर जो टी टोटल दिया गया है, कितना दिया गया है टी, टी दिया गया है आपको 50, यानी कि टोटल आपको कितना दिया है 50। कह रहा है ए पीछे से 20वें स्थान पर है, यानी कि एल की वैल्यू कितनी दी गई है 20 और आर की वैल्यू कितनी दी गई है 22। आप क्या करोगे, सबसे पहले एल प्लस आर निकालोगे, लिख लो यहाँ पर स्टेप लिख लो जिन्हें नहीं आता, एल प्लस आर निकालोगे यानी कि 20 प्लस 22 कितना हो गया 42 हो गया। अब आप चेक लगाओगे क्या कि टी की वैल्यू जो है वो एल प्लस आर की वैल्यू से बड़ी है या छोटी है। अब आप कहोगे सर बड़ी है, एल प्लस आर की वैल्यू से बड़ी है या छोटी है, आपको ये चेक करना है, ठीक है। तो एल प्लस आर की वैल्यू से बड़ी है या छोटी है, आप कहोगे सर एल प्लस आर की वैल्यू से बड़ी है। अगर बड़ी है तो नॉर्मल केस, अगर बड़ी है तो क्या लगाओगे नॉर्मल केस, यानी कि T is equal to L plus R plus N. So T की वैल्यू हो गई आपकी 50 और एल प्लस आर अभी आप निकाल चुके हो 42 प्लस एन। सो एन की वैल्यू कितनी हो गई 50 माइनस 42 that is 8। तो ये कितनी हो गई, ये वैल्यू हो गई आपकी 8, यानी कि इसका आंसर हो गया option A. So the right answer is option A. कितना हो गया ऑप्शन ए। तो यहां पर टोटल की संख्या देखोगे, अगर L प्लस आर की वैल्यू टोटल से ज्यादा हो जाती, क्या हो जाती, अगर L प्लस आर की वैल्यू टोटल से ज्यादा हो जाती तो यहां पर ओवरलैप केस लग जाता। अभी आगे आएगा उसका क्वेश्चन, देखो करो इसका आंसर जल्दी से फटाफट से। ये क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, फटाफट से ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहा है, बनाइए फटाफट से। ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है नीरज 45 लड़कों की एक पंक्ति में बाएं छोर से 15वें स्थान पर है, यानी कि टी की वैल्यू कितनी दी गई है 45 दी गई है, और बाएं से एल कितना दिया गया है 15, करण उसी पंक्ति में दाहिने छोर से 17वें स्थान पर है। सो टी की वैल्यू कितनी है 45 है, जो कि बड़ी हो जाएगी किससे, एल प्लस आर कितना हो जाएगा 15 प्लस 17 यानी कि 32।
तो ये बड़ी हो जाएगी एल प्लस आर से, जो कि आपका बत्तीस हो जाएगा। और वो कह रहा है पंक्ति में उनके बीच कितने लड़के हैं। अब टी अगेन बड़ा है तो नॉर्मल केस, अगर टी बड़ा है तो वापस से नॉर्मल केस, यानी कि T is equal to L plus R plus N. So कितना हो गया पैंतालीस इज इक्वल टू बत्तीस प्लस एन, यानी कि एन इज इक्वल टू कितना हो गया पैंतालीस माइनस बत्तीस, तो ये कितना हो गया आपका, ये हो गया आपका तेरह, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखो नेक्स्ट है, अगला देखो नेक्स्ट है, अगले क्वेश्चन में बताओ क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, इसमें बताइए इसमें क्या कह रहा है। यहां पर कह रहा है अविरल नब्बे लड़कों की एक पंक्ति में दाईं ओर से तेईसवें और बाईं ओर से फिफ्टी नाइन, कितना हो गया नौ तीन बारह का दो कैरी एक, तीन और पांच आठ, बयासी। नॉर्मल केस है, कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे पहले चेक लगाना है कि ओवरलैप केस है या नॉर्मल केस है। नॉर्मल केस है तो वैल्यू अपने आप डायरेक्ट आ जाएगी। एक और देखो, ये बताओ इसका क्या कह रहा है, इसका आंसर देखो, इसका आंसर करो सभी के सभी फटाफट से इस क्वेश्चन में आंसर करो। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है जल्दी से बताओ फटाफट से। देखो ये क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहा है जल्दी से करो। कह रहा है उनतीस लड़कों की एक पंक्ति में, यहां पर कह रहा है उनतीस लड़कों की एक पंक्ति में बाएं छोर से सत्रहवें, यानी कि एल कितना हो गया सत्रह, और दाएं छोर से सत्रहवें, यानी कि आर कितना हो गया सत्रह, टी कितना था ट्वेंटी नाइन। तो मैंने कहा एल प्लस आर निकालो, क्या बनेगा चौंतीस। कौन सा केस हो गया, केस बताओ कौन सा हो गया ये। अगर टी की वैल्यू, अगर टी की वैल्यू 29 जो कि छोटी हो गई एल प्लस आर की वैल्यू 34 से, तो बताओ भैया कौन सा केस हो गया ये, बताओ जल्दी से कौन सा केस हो गया। सो ये हो गया आपका ओवरलैप केस। ये कौन सा हो गया, सो ये हो गया आपका ओवरलैप केस। ओवरलैप केस बनेगा यहाँ पर, ओवरलैप केस बनेगा तो टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, L plus R minus N minus two हो जाएगा। टी की वैल्यू कितनी हो गई, टी की value twenty nine, L plus R यानी कि thirty four minus N minus two, so N की वैल्यू कितनी हो गई thirty two minus twenty nine, that is three. So answer is option A. कितना हो गया, ए ऑप्शन आपका आंसर बनेगा। इस क्वेश्चन का आंसर कितना बना, सो इस क्वेश्चन का आंसर बन गया आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट, एक और इसी तरीके का, एक और इसी पैटर्न का, बताइए जल्दी से क्या होगा आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए इसी तरीके का, एक और बेहतरीन क्वेश्चन है, बना दीजिए इसका आंसर क्या बनेगा, करिए फटाफट से। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहा है। सो यहां पर कह रहा है रॉबिन बाएं से सत्ताईसवें, कह रहा है रॉबिन बाएं से सत्ताईसवें और रेहान इक्यावन लड़कों की पंक्ति में दाईं ओर से इकतीसवें। तो यहाँ पर टी वैल्यू दी गई है, टी कितना दिया गया है 51, टी कितना दिया है 51, एल कितना है 27, आर कितना है आपका प्लेस वैल्यू, सबसे पहले प्लेस वैल्यू को एडिशन सब्ट्रैक्शन का लॉजिक देखा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा हमेशा इस बात को। कह रहा है एच एस पी, एच से एच से एस गया, तो देखो अब यहां पर एच और एस अपोजिट है, पी गया माइनस थ्री। कैसे? देखो मैं अगर यहां लिख दूं एच एस पी और मैं यहां लिख दूं जे क्यू टी और मैं यहां लिख दूं एफ यू आर और मैं यहां लिख दूं एल ओ एल, ठीक है, यहां लिख दूं मैं एल ओ एल, सही है। अब यहां देखो एच से एस अपोजिट है, पी गया minus three, J Q opposite है, टी गया प्लस थ्री, और एफ यू अपोजिट है, आर गया minus three, L O opposite है, फिर माइनस थ्री। लेकिन अब यहाँ देखो सब जगह माइनस थ्री हो रहा है, केवल यहाँ प्लस थ्री हो रहा है, तो भाई जे क्यू टी अलग हो गया, जे क्यू टी जो है वो अलग हो गया, क्योंकि यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ प्लस थ्री हो गया, सभी जगह माइनस थ्री चल रहा है तो यही अलग होगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, तो इस क्वेश्चन में भी सेम लॉजिक लगेगा जो मैंने अभी बताया था, तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ। इस क्वेश्चन में भी सेम लॉजिक लगेगा, plus three plus two plus three plus three plus two plus three plus three plus two plus three plus three plus two plus three, तो यहाँ पर प्लस थ्री ना होके यहाँ प्लस टू हो रहा है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन पे आइए, सेट थ्योरी कहते हैं इन क्वेश्चन को, इन क्वेश्चन को कहते हैं सेट थ्योरी। सर अगर अल्फाबेट्स की प्लेस वैल्यू याद ना हो तब क्या करें? अनुकूलता की क्षमता जैसे थ्योरी वाले टॉपिक की मैराथन लगवा दीजिए, सभी करवा रहा हूं मेरे भाई। वर्ड की वैल्यू याद ना हो तो एग्जाम में क्या करें? कॉपी में लिखिए भाई, और क्या करना है सर, समझ रहे हैं बात को? याद ना हो तो वहां कॉपी पे लिखिएगा, नहीं तो वैसे याद कर लीजिए यार, कितना मेहनत का काम नहीं है। अगर आप देखेंगे छह तिया अट्ठारह, अट्ठारह छह तिया अट्ठारह, यहाँ देखिए नौ तिया अट्ठारह, नौ नौ दूनी अच्छा सॉरी ठीक है, इंटू टू हो रहा है पहले, तीन दूनी छः, छह तिया अट्ठारह, into two minus into two into three है, तो नौ दूनी अट्ठारह और फिर उसके बाद नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया चौ अट्ठारह तिया चौवन, अट्ठारह तिया चौवन, यहाँ देखो सात दूनी चौदह और उसके बाद चौदह तिया बयालीस, यहाँ देखो आठ दूनी सोलह और सोलह तिया अड़तालीस होना चाहिए था, जो कि नहीं है, which is not equal to fifty six, यही गलत है, ठीक है। यहाँ पर भी सही है, छः दूनी बारह तिया छत्तीस, तो यहाँ पर अलग कौन सा है, ऑप्शन सी में जो है वो लॉजिक फॉलो नहीं कर रहा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, बताओ ऑप्शन सी में लॉजिक फॉलो नहीं कर रहा, बिल्कुल भी लॉजिक फॉलो नहीं कर रहा ऑप्शन सी में। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताओ कि अगले में क्या कह रहा है, कह रहा है तेरह उनतालीस पैंसठ उन्नीस सत्तावन पिचानवे, ठीक है, बहुत सिंपल है। अगर तेरह तिया कर दो तो उनतालीस हो गया और तेरह पंजे कर दो तो पैंसठ हो गया, ठीक है। फिर ऐसे यहाँ देखो उन्नीस गुणा तीन कर दो तो कितना हो गया, सत्तावन हो गया, और फिर उसके बाद उन्नीस पंजे कर दो पिचानवे हो गया, ठीक है। फिर ऐसे यहाँ आ जाओ और यहाँ आ जाओ, तो तेईस की गुणा अगर तीन से कर दो कितना हो गया, सिक्सटी नाइन हो गया। तेईस की गुणा पाँच से कर दो, पाँच या पंद्रह और सौ, एक सौ पंद्रह हो गया, which is not equal to one zero five, ठीक है। और सत्रह की गुणा तीन से करेगा भाई इक्यावन आएगा, और सत्रह की गुणा पाँच से करेगा तो पिचासी आएगा। तो सब में लॉजिक फॉलो कर रहा है, केवल इसी का लॉजिक अलग है, दैट इज ऑप्शन सी। सब में लॉजिक फॉलो कर रहा है, केवल इसी का लॉजिक अलग है, यानी कि ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है, बताओ भैया। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट है, देखो पंद्रह तीस दो सौ पच्चीस, सत्रह चौंतीस दो सौ अठहत्तर, बारह चौबीस एक सौ चौवालीस और तेरह छब्बीस वन सिक्स नाइन। कह रहा है पंद्रह तीस दो सौ पच्चीस, तो यहाँ पर क्या हो गया, पंद्रह का स्क्वायर कितना हो गया, दो सौ पच्चीस हो गया और बाकी दुगना था। सो यही गलत है क्योंकि सत्रह का स्क्वायर टू एट्टी नाइन होता है, सत्रह का स्क्वायर क्या होता है, टू एट नाइन होता है, वहां पर टू सेवन एट लिखा है, यानी कि ये गलत है। तो ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। क्या होगा, ऑप्शन बी जो है वो आपका आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। तो ये क्वेश्चन देख लीजिए, इसको भी आपको कर ही लेना है, है ना, ये क्वेश्चन आपको करना है। यहाँ पर आ जाइए, फिर मैं आपको एक तरीके के कई सारे क्वेश्चन करा दे रहा हूँ, एक दो क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क से भी दे रहा हूँ जो आपको जो है उसमें टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया, साहिबा, आंचल, सूरज, नवलेश, आज और भी क्लास है क्या? मेरी तो भाई अब रोज ही चलती है, है ना, मैं तो थुक, रुक नहीं रहा हूँ, थक नहीं रहा हूँ। कोई बात नहीं यार, तबीयत तो खराब होना चलता ही रहता है जिंदगी में, तबीयत खराब होना सही होना ये तो चलेगा, लेकिन तुमसे वादा किया है अट्ठारह तारीख तक बेड रेस्ट पे नहीं पढ़ूंगा, छुट्टी नहीं करूंगा, तो वो वादा निभाऊंगा, उसके बाद भले पढ़ जाऊं। कह रहा है रिप्रोडक्शन करना, रीस्टोर करना, रिनोवेट करना और छटनी करना। तो छटनी सबसे अलग हो गया क्योंकि बाकी सभी एक फ्लो में जा रहे हैं, एक सिनोनिम्स है, ठीक है, बाकी तीनों का समूह है। इसका देखिए इसमें बताइए, इसका देखिए इसमें बताइए क्या होगा, इसका देखिए इसमें क्या होगा, तीन पाँच ग्यारह सत्रह इक्कीस। तो यहाँ पर देखो तीन पाँच ग्यारह चौदह सत्रह इक्कीस, तो यहाँ पर चौदह अलग हो जाएगा क्योंकि ये इवन नंबर है, बाकी सब ऑड है। यहाँ प्राइम का लॉजिक है ही नहीं क्योंकि तीन भी प्राइम है, पांच भी प्राइम है, ग्यारह भी प्राइम है, सत्रह भी प्राइम है। अब इक्कीस और चौदह दो ऐसे हैं जो प्राइम नहीं है, लेकिन बाकी सब ऑड है, चौदह जो है वो इवन है, तो ऑप्शन सी आपका आंसर होगा। अगला देखो नेक्स्ट, यहां पर प्राइम नंबर का लॉजिक है, यहां पर जो है वो प्राइम का लॉजिक है, यहां पर जो है वो प्राइम नंबर का लॉजिक है भाई, है ना। कह रहा है इकतालीस तैतालीस सैतालीस तिरपन इकसठ इकहत्तर तिहत्तर, ये इक्यासी, ये क्या है अलग हो गया, तो ऑप्शन डी होगा इसका आंसर। इक्यासी अलग हो गया, ऑप्शन डी इसका अलग होगा। चलिए कह रहा है कि चिकन, स्नेक, स्वान, क्रोकोडाइल, इनमें से तीनों लास्ट के जो है वो पानी जलीय जीव भी हैं, मतलब जल में भी रह सकते हैं, है ना।
ऐसे क्वेश्चन में जनरली जो लॉजिक आता है वो या तो इनके क्लासिफिकेशन पर ये मतलब जो है जानवर हैं, ये पक्षी हैं, क्या है, मतलब उस तरीके का आता है। दूसरा आ जाता है ये पानी में रहते हैं या जल में रहते हैं। तीसरा इनके बच्चे देने की क्षमता पर कि इनमें से कौन अंडे देता है या कौन डायरेक्ट बच्चे को जन्म देता है। इस तरीके का जो डिफ्रेंसिएशन है वो आपको करना होता है ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मुर्गा यानी कि जो चिकन है वो आपका पानी में नहीं रह सकता, बाकी ये तीनों पानी में भी रह सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है गंगटोक, सिंहभूम, हैदराबाद और चेन्नई। कह रहा है गंगटोक, सिंहभूम, हैदराबाद और चेन्नई, बताओ क्या होगा इसका आंसर। ओ my God, हाँ मैमल्स रेप्टाइल्स मतलब वही हो गए ना, उनके रहने की क्षमता के आधार पर। मैमल्स रेप्टाइल वाली जब भी बात आई तो उनके रहने की आ, मतलब आदतों के आधार पर बात आ गई ना दोस्त मेरे मित्र। चलिए अब ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर बताइए तो क्या रहा है गंगटोक, सिंहभूम, हैदराबाद, चेन्नई। तो सिंहभूम आपका आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि गंगटोक, हैदराबाद, चेन्नई जो है किसी ना किसी राज्य की राजधानी है। अब यहाँ देखिए कह रहा है कि कार, स्कूटर, हेलीकॉप्टर, विमान, इनमें बताना है अलग कौन सा है भैया। ये साइकिल है, एक मिनट रुक जाओ, पहले A B C D E, यहाँ पर ऑप्शन ही गड़बड़ हो गए है ना, डी यहाँ आएगा और ई यहाँ आएगा। साइकिल है ये भैया, ये क्या है, ये है साइकिल। अब इनमें बताना है आपको अलग कौन सा है, कार, स्कूटर, हेलीकॉप्टर, विमान और साइकिल, इनमें से आपको अलग बतानी है कौन सी होगी। तो साइकिल ही अलग हो जाएगी, क्यों? क्योंकि साइकिल बिना पेट्रोल के दौड़ती है, है ना, बाकी सबको पेट्रोल डीजल की जरूरत है। अगला देखिए कह रहा है वह शब्द चुने जो बाकियों से अलग है। अगला देखिए कह रहा है वह शब्द चुने जो बाकियों से अलग है। कह रहा है वह शब्द चुने जो बाकियों से अलग है। कह रहा है कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और आयुर्वेद। तो आयुर्वेद अलग हो जाएगा क्योंकि ये है आपका मेडिकल साइंस का, यह है आपका मेडिकल साइंस से संबंधित आयुर्वेद, है ना। जबकि ऋग्वेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद ये क्या है, ये हमारे सांस्कृतिक यानी कि हम कह सकते हैं हमारे रिलीजियस है, धार्मिक ग्रंथ है। क्या है? रिलीजियस है, धार्मिक ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन आएगा आपका डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का। देखिए डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का जो खेल है वो बहुत सिंपल सा है, वो है सारा खेल डायरेक्शंस के आधार पर। हमें याद रहनी चाहिए डायरेक्शन क्या होती है। अगर हमें डायरेक्शन याद नहीं है तो हम कभी नहीं कर पाएंगे। ये नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट, ठीक है। इसको नॉर्थ ईस्ट कहते हैं, इसको साउथ ईस्ट कहते हैं, इसको साउथ वेस्ट कहते हैं, इसको नॉर्थ वेस्ट कहते हैं। डायरेक्शन किस किस को याद रहती है, है ना। अगर आपको डायरेक्शन में ज्ञान नहीं होगा, मगरमच्छ नहीं होगा उसका आंसर। मगरमच्छ जो है वो जल में और जमीन पर दोनों रहता है, ऐसे ही स्वयं जमीन पर और जल में दोनों रहता है। और आपका जो क्या कहते हैं, सांप है वो जल में और जमीन पर दोनों रहता है, लेकिन जो आपका हैन यानी कि मुर्गा यानी कि चिकन है वो नहीं रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डायरेक्शंस अगर आपको याद नहीं रहती हैं तो रखिए। और दूसरा खेल है बाएं और दाएं का, दूसरा खेल है बाएं और दाएं का, इनको बहुत ध्यान से देखिएगा, सही है। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बताइए, पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, बनाइए जल्दी से आंसर। पहला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर है, बनाइए क्वेश्चन का आंसर करिए, क्या कह रहा है फटाफट से। कह रहा है अभिषेक एक बिंदु ए से शुरू करता है, कह रहा है अभिषेक एक बिंदु ए से शुरू करता है, लेफ्ट राइट में दिक्कत आती है, बट सर बाकी तीन के पंख भी है, मगरमच्छ के नहीं है, सांप के कौन से पंख हो गए? दिव्या ऐसी बातें मत करो यार। चलो करो आंसर इसका। कह रहा है अभिषेक एक बिंदु ए से शुरू करते हुए दक्षिण की तरफ पंद्रह मीटर चलता है, तो एक बिंदु ए से शुरू करते हुए दक्षिण की तरफ पंद्रह मीटर चलता है, फिर वह बाएं मुड़ता है तथा बीस मीटर चलता है, फिर वह बाएं मुड़ता है तथा बीस मीटर चलता है, इसके बाद वह फिर से बाएं मुड़ता है और पंद्रह मीटर चलता है, इसके बाद वह फिर से बाएं मुड़ता है और पंद्रह मीटर चलता है, वह पुनः बाएं मुड़ता है और पैंतीस मीटर चलता है, वह पुनः बाएं मुड़ता है और पैंतीस मीटर चलता है, ठीक है, और बिंदु बी पर पहुंच जाता है। बिंदु ए के संबंध में बिंदु बी कितनी दूर तथा किस दिशा में है? तो ए तो ये था, इसके संबंध में दिशा हो जाएगी वेस्ट और दूरी कितनी हो जाएगी पैंतीस टोटल है, ये बीस है यानी कि पंद्रह, तो पंद्रह मीटर पश्चिम आपका आंसर होगा। fifteen metre west is the right answer, that is option A. अब यहां पर जो डी दे रहे ईस्ट, ऐसा रैपट मारूंगा ना खींच के ना, मतलब पढ़ना सिखा दूंगा तुम्हें। एक बात बताओ, कतई गधे हो, यहां पर से ए था और यहां पर उसका बी है, अब वो कह रहा है ए के संबंध में बिंदु बी कितनी दूर तथा किस दिशा में है, तो ए से क्या दिशा होगी इसकी, पश्चिम होगी। अब गधे कहीं के, तो आंसर क्या हो गया इसका, ऑप्शन नंबर ए हो गया। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बनाओ, अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बनाइए कि अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, करिए जल्दी से। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बताइए, अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बताइए कि अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कहा गया है, फटाफट से करिए।
कह रहा है मयंक का घर दक्षिण की ओर है, वह अपने घर के पिछले गेट से निकलता है, यानी कि घर का गेट तो दक्षिण में था पर पिछले से निकला, यानी कि वो बैकवर्ड से निकला, अर्थात जो है वो पूर्व, वो उत्तर से निकलता है, ठीक है। तो मयंक का घर दक्षिण की ओर है, वह अपने घर के पिछले गेट से निकलता है और 18 मीटर चलता है, यानी कि मान लीजिए वो पूर्व में, वो सॉरी उत्तर में 18 मीटर चलता है। वो किधर जाता है? वो जो है वो उत्तर में 18 मीटर जाता है। फिर वह दाएँ मुड़ता है और 28 मीटर चलता है। फिर वह दाएँ मुड़ता है और कितना जाता है? 28 मीटर चलता है। वह फिर दाएँ मुड़ता है और 35 मीटर चलता है। वह फिर दाएँ मुड़ता है और कितना चलता है? 35 मीटर चलता है। वह फिर बाएँ मुड़ता है और 12 मीटर चलता है। वह फिर बाएँ मुड़ता है और 12 मीटर चलता है और वह फिर बाएँ मुड़ता है और 17 मीटर चलता है। अब एक बात सोचिएगा, यहाँ पर 17 मीटर चलना बहुत बड़ा काम हो जाएगा उसके लिए। क्यों हो जाएगा? क्योंकि टोटल दूरी 35 थी, 18 ये चल चुका था, तो जब ये 17 चलेगा तो ये दोनों पॉइंट आमने सामने होंगे, ठीक है। वह मूल स्थिति से किस दिशा में, तो ये उसकी मूल स्थिति थी, ये दिशा हो जाएगी उसकी पूर्व, और दूरी हो जाएगी 28 प्लस 12, कितनी हो जाएगी? 28 प्लस ये 12 यानी कि 40 मीटर। तो 40 मीटर पूर्व उसका आंसर होगा, 40 मीटर ईस्ट आंसर होगा, अर्थात ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए कि अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए कि अगला क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहा है, फटाफट से बताइए, फटाफट से आंसर करिए इस क्वेश्चन का। कह रहा है कि रिया अपने घर से उत्तर की ओर 90 मीटर चली, फिर दाएँ मुड़ी तथा 60 मीटर चलकर बाजार पहुँची। देखिए यहाँ पर डिस्टेंस वो वाली आएगा क्वेश्चन जिसमें जो है वो दूरी पता नहीं होती। अभी समझाऊँगा कैसे। जैसे कह रहा है रिया अपने घर से उत्तर की ओर चली, 90 मीटर चली, तो मान लो रिया अपने घर से उत्तर की ओर 90 मीटर चली, फिर दाएँ मुड़ी 60 मीटर चली, इसके बाद वह बाएँ मुड़ी बाजार तक कुछ दूरी चली, फिर वह बाएँ मुड़ी 160 मीटर चली, ठीक है। तो यहाँ से चलाओ ना, फिर यहाँ से चलाओ ना सर, इसे ऐसे करके थोड़ा ऊपर ले लेते हैं, यहाँ से चलाते हैं। कह रहा रिया अपने घर से उत्तर की ओर 90 मीटर चली, यानी कि ये चली 90 मीटर, फिर वह दाएँ मुड़ी तथा 60 मीटर चली, वह दाएँ मुड़ी फिर 60 मीटर चली, ठीक है। इसके बाद वह बाएँ मुड़ी तथा बाजार से, ये मार्केट था, बाजार से कुछ दूरी चलकर डाकघर पहुँची, यानी कि पोस्ट ऑफिस पहुँची। अब ये कितनी दूरी चली है हमको नहीं पता, हम इसको एक्स मानेंगे भाई। कुछ दूरी चलकर पहुँची है नहीं पता, तो हम क्या मानेंगे, इसको एक्स मानेंगे, है ना। हम इसको क्या मानेंगे, हम इसको एक्स मानेंगे, ठीक है। फिर यहाँ से वह पुनः बाएँ मुड़ी और 160 मीटर चलकर बाजार पहुँची, यहाँ से वह पुनः बाएँ मुड़ी और 160 मीटर चलकर बाजार पहुँची, सॉरी 160 मीटर चलकर विद्यालय पहुँची, मतलब स्कूल पहुँची। ये कहाँ आ गई, स्कूल आ गई बेटा।
ठीक है, अब क्या रहा है कि उसके रिया के घर एवं स्कूल की हवाई दूरी जो है वो 260 मीटर है, यानी कि यहां से और यहां तक की दूरी कितनी है, 260 मीटर। आपको ये दूरी बतानी है वो कितना चली थी। इस दूरी को निकालने के लिए आप इसको पाइथागोरस में कन्वर्ट कर दोगे। इस दूरी को निकालने के लिए आप क्या कर दोगे, इसको पाइथागोरस में कन्वर्ट कर दोगे। यहां से यहां तक की टोटल दूरी कितनी हो गई, ये हो गई आपकी x प्लस ये नीचे वाली कितनी 90। तो मैं ये कह सकता हूं कि ये जो x प्लस 90 आपने निकाला है it is equal to p, है ना। तो p is equal to कितना आ गया, x प्लस 90 आ गया, परपेंडिकुलर आपका ये हो गया। यहां से यहां तक मैं कह सकता हूं ये बेस है और बेस की वैल्यू कितनी हो गई भैया, टोटल है 160, इसमें से 60 ये चला गया तो इधर का अंदर का बचा कितना 100, तो अंदर का 100 बच गया। हाइपोटेनियस 260 दी गई है, तो हम जानते हैं हाइपोटेनियस का स्क्वायर is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, यानी कि 260 का square is equal to base कितना है 100 का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, डायरेक्ट ऐसे ही लिख लो अभी। छब्बीस छब्बीस का होता है छह सौ छिहत्तर, six seven six double zero, ये इधर जाएगा तो 100 का होता है 100, 10 का होता है 100, दो जीरो एक्स्ट्रा लगे is equal to P square. So P square की वैल्यू हो गई five seven six double zero, यानी कि यहाँ से पी की वैल्यू आ गई कितनी, root of five seven six double zero, अर्थात पी की वैल्यू आ गई 240 मीटर। पी की वैल्यू कितनी आ गई, पी की वैल्यू आ गई आपकी 240 मीटर, ठीक है। तो पी की वैल्यू 240 मीटर आ गई, पी की वैल्यू 240 आ गई और पी था कितना, x प्लस नाइन्टी था ना, यहाँ पर था p is equal to x plus ninety, ये कितना आ गया 240 is equal to x plus ninety. So यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ गई 240 माइनस नाइन्टी, यानी कि ये कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई 150 मीटर। तो x की वैल्यू कितनी आ गई 150, तो ये दूरी जो आ गई वो कितनी आ गई 150 आ गई, और यही दूरी आपसे पूछी गई थी, तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो गया। सो इसका आंसर जो है वो क्या हो गया, इसका आंसर जो है वो आपका ऑप्शन सी हो गया, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन है इसी तरीके का, एक और बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको और कर लीजिए, है ना। एक और क्वेश्चन है इसी तरीके का, एक और बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको कर लीजिए जल्दी से। फुरफुरी नगर वाले भाई साहब, इसीलिए तो कहते हैं पहले से पढ़िए। अब जिसने डिस्टेंस एंड डायरेक्शन मेरी क्लास में पढ़ी होगी ना, आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हो जिसने डिस्टेंस एंड डायरेक्शन मेरी क्लास से पढ़ी है? कौन कौन है ऐसा जिसने नहीं पढ़ा होगा ना, वो दिमाग इसमें घूमेगा, और जिसने डिस्टेंस एंड डायरेक्शन को मेरी क्लास से पढ़ा होगा ना, ये सब उसके लिए क्या है, चुटकी भर। तो जिसने नहीं पढ़ा होगा भैया, जिसने इधर उधर पढ़ा है, आसान आसान चीजें करी है, अब वो परेशान होंगे, अरे गुरुजी वो क्या आ गया बवाल। लेकिन ये बवाल एग्जाम में आएगा, कंप्यूटर उस पे रेडियो ऑपरेटर वाले में इतने बड़े बड़े क्वेश्चन आए थे, पूछ लो, ये पेपर दे के आए हुए हैं, ये तुम्हारे सामने गवाह हैं इस बात के, और ये करके आए हैं क्योंकि इन्होंने पढ़ा था।
चलिए अब ये कह रहा है अपने घर से शुरू करने के बाद नरेन पूर्व की ओर कुछ मीटर की दूरी तय करता है। अब कितने मीटर की नहीं पता ना, हमने इसको एक्स मान लिया, ठीक है। वहां से वह दाईं तरफ मुड़ता है और 80 मीटर की दूरी तय करता है, यहां तक आ गया। फिर वह बाईं तरफ मुड़ता है और 20 मीटर चलता है, यानी कि वो यहां पर आ गया। फिर वो दाईं तरफ मुड़ता है और अस्पताल तक पहुंचने के लिए 40 मीटर चलता है, यानी कि यहां पर आ गया। सही है। अब ये यहां से यहां हो जाएगा ऐसे करके, अब ये यहां से यहां हो जाएगा ऐसे करके, क्योंकि यही दिया गया है। कह रहा है कि उस यदि उसके घर एवं अस्पताल की हवाई दूरी 130 मीटर है, यानी कि ये दूरी दी गई 130 मीटर, हाइपोटेनियस दे दिया गया, ये x मुझे निकालना है। क्या ये x निकालना कोई बड़ी बात है? अरे यार बिल्कुल भी नहीं गुरुजी, तुमने सिखा रखा है, है ना। यहां से इसको क्या कर दो, पाइथागोरस में कन्वर्ट कर दो। यहां से इसको क्या कर दो, पाइथागोरस में कन्वर्ट कर दो ऐसे करके, ठीक है। ये x हो गया और ये आपका 20 हो गया, तो यहां से और यहां तक की दूरी कितनी हो गई, x प्लस ट्वेंटी हो गई, ये आपका h हो गया, है ना। और यहां पर इसको आपकी दूरी कितनी हो गई, ये आपकी 80 थी, ये आपकी 40 थी, टोटल कितना हो गया 120। तो p is equal to कितना हो गया, 120 हो गया, ठीक है। B is equal to कितना हो गया, x प्लस ट्वेंटी हो गया, और h की वैल्यू पता ही है। So h square is equal to p square plus b square, ठीक है। H की वैल्यू कितनी हो गई, h की वैल्यू हो गई 130 और बराबर p स्क्वायर कितना हो गया आपका 120 का स्क्वायर हो गया, और b स्क्वायर कितना हो गया, b की वैल्यू b में रख दी, तो यहाँ पर 13 का स्क्वायर होता है one six nine double zero minus one four four double zero is equal to b square, है ना, one four four, so one four four double zero is equal to b square, तो b square is equal to हो गया शून्य में शून्य गया, शून्य में शून्य गया, नौ में चार गए पाँच, और चौदह सोलह में चौदह गए दो। So b square is equal to हो गया root of two five double zero, तो root of two five double zero b is equal to कितना हो गया, फिफ्टी हो गया। बी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, फिफ्टी आ गई भाई, है ना। तो बी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, फिफ्टी आ गई। अब इस बी की वैल्यू इसमें पुट कर दो, यानी कि fifty is equal to x plus twenty, so x की वैल्यू कितनी आ गई, तीस, और यही आपको चाहिए थी, दैट इज ऑप्शन डी। कितना चाहिए था, ऑप्शन डी जो है वो आपका आंसर होगा। ऑप्शन डी जो है वो इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी जो है वो आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। जिसको टॉपिक वाइज रीजनिंग पढ़नी हो उसके लिए कमेंट में प्लेलिस्ट जो है वो पिन कर दी गई है, है ना, वहां से कर लीजिएगा। सही है भाई, बहुत बढ़िया। ये क्वेश्चन आप कर ही लेंगे, होमवर्क का क्वेश्चन है, इसको आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। सेम क्वेश्चन पैटर्न पे है जो मैंने आपको कराया है, ये भी आप ये कर लो, इसका आंसर बता देते हैं, इसको करा देते हैं। अभिषेक शिवहारे, तुमको कैसे भूल सकते हैं मेरे भाई, है ना। चलो ये क्वेश्चन देखो, कुछ बच्चे नालायक होते हैं, उनका नाम तो हमेशा दिमाग में रहता है, and you are one of them. कहाँ पर हो आजकल, हमारा पेपर निकल गया था ना, एमटीएस वाला निकला था, सीएचएसएल वाला निकला था, भूल गया मैं। चलो ये क्वेश्चन देखो, क्या रहा है, अभिजीत अपने घर से निकलता है, उत्तर पश्चिम दिशा में तीस मीटर चलता है। अब भैया उत्तर पश्चिम कहाँ होता है? उत्तर पश्चिम इधर होता है, यानी कि वो अपने घर से निकल के जो है वो उत्तर पश्चिम दिशा में, यानी कि वो अपने घर से निकल के उत्तर पश्चिम दिशा में तीस मीटर चलता है, ठीक है। फिर इसके बाद वह दक्षिण पश्चिम में, अब इससे दक्षिण पश्चिम किधर होता है? दक्षिण पश्चिम ये होता है। फिर दक्षिण पश्चिम में तीस मीटर चलता है। इसके बाद वह दक्षिण पूर्व में, अब कोई व्यक्ति यहाँ खड़ा है उसके लिए दक्षिण पूर्व नीचे हो गया तो दक्षिण पूर्व में तीस मीटर चलता है। और इसके बाद वह उत्तर पूर्व में तीस मीटर चलता है, यानी कि वो वापस से इधर चल करके इस पॉइंट पर आकर के रुक जाता है। ये क्या है? ये उसका शून्य पॉइंट है, तो आंसर कितना हो गया? ऑप्शन बी हो गया। ये कहते हैं ना जहां से चला था वहीं पहुंच गया, कि मैं शून्य पे सवार हूं। इसके लिए ना मुझे बहुत प्यारी लाइन याद आ जाती है वो वाली, कि मैं शून्य पे सवार हूं, मैं बेअदब खुमार हूं, कि मैं शून्य पे सवार हूं, मैं बेअदब खुमार हूं, अब मुश्किलों से क्या डरूं, कि अब मुश्किलों से क्या डरूं, मैं खुद कहर हजार हूं। तो इसी तरह मेहनत करते रहो यार तुम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। अर्जुन पूर्व की ओर चलना शुरू करता है, हो जाएगा आपको होमवर्क के लिए है, ये भी हो जाएगा होमवर्क के लिए, सेम पैटर्न पर है, ये भी हो जाएगा होमवर्क के लिए है, नहीं है, इसको करिए। जब आपको स्टार्टिंग डायरेक्शन ना दी गई हो तो अभिषेक कर क्या रहा है, मुझे तो ये पता था कि तेरा सिलेक्शन हो गया है दोस्त, मेहनत कर ले भाई। अब अब भी कब कब करेगा मेहनत, फिर दो तीन साल तो हो गए पढ़ते हुए यार, तीन तो जगह मेरी बदल गई, तेरा पेपर नहीं निकला अभी तक। कह रहा है कि यहाँ पर राकेश अपने घर से चलना शुरू करता है। अब भैया देखो, जब आपको स्टार्टिंग डायरेक्शन ना दी गई हो, जब आपको स्टार्टिंग डायरेक्शन ना दी गई हो तो आपको क्या मान के चलना है कि वो ईस्ट में है। नहीं दी गई है तो ईस्ट में मान लेना है, ठीक है। अगर नहीं दी गई है तो ईस्ट में मान लेना है। राकेश अपने घर से चलना शुरू करता है, वह बाजार पहुंचने के लिए दो बार बाएं मुड़ता है। अब देखिए बाजार पहुंचने के लिए दो बार बाएं मुड़ता है, तो मान लीजिए अपने घर से चलना शुरू किया, एक बार बाएं मुड़ा, दो बार बाएं मुड़ा, ठीक है, फिर एक बार दाएं मुड़ता है, फिर एक बार दाएं मुड़ता है। अब दाएं मुड़ा, कह रहा है यदि वह बाजार पहुंचने पर उत्तर की ओर मुंह करके खड़ा था। अब देखो रियल डायरेक्शन और क्वेश्चन की डायरेक्शन अगर मैच कर जाती है तो उससे बढ़िया कोई बात ही नहीं है, है ना। ये रियल में भी नॉर्थ होता है और ये क्वेश्चन में भी नॉर्थ है, तो हमने जो चलाना शुरू किया था वो हमारा आंसर डायरेक्ट हो गया ईस्ट। अगर मैच नहीं करती तो हम उसके हिसाब से आंसर देते, तब हमें मैच करानी पड़ती। या मैच कर गई तो बात ही सही हो गई, या मैच कर गई तो आंसर क्या आ गया, बिल्कुल सही आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए सही है या इसको रहने दीजिए, ये वाला क्वेश्चन करिए, ये वाला आंसर बताइए पहले, ये वाले क्वेश्चन का आंसर बताइए जल्दी से। ये क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहा है, चलिए इसका आंसर करिए, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद जो आपका बचा हुआ पोर्शन है मैं कल आपको डील करूंगा, है ना। कह रहा है यदि साउथ ईस्ट, देखो आप रियल डायरेक्शंस पे आओ, रियल डायरेक्शंस क्या होती है, रियल डायरेक्शंस की बात करोगे तो सर रियल डायरेक्शंस क्या होती है आपकी, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ ईस्ट होता है, ये साउथ ईस्ट होता है, ये साउथ वेस्ट होता है, ये नॉर्थ वेस्ट होता है। ये कह रहा है यदि दक्षिण पूर्व उत्तर बन जाए, ये कह रहा है यदि साउथ ईस्ट नॉर्थ बन जाए, मतलब यहां पर कौन आ जाए, यहां पर नॉर्थ आ जाए, और नॉर्थ ईस्ट वेस्ट बन जाए, यानी कि यहां पर कौन आ जाए, यहां पर आपका वेस्ट आ जाए, ठीक है। तो बताओ and so on, and eighty on नहीं है वो, एंड सो ऑन है भाई, and so on. So what will south west become, ये क्या बन जाएगा भाई? वेस्ट के सामने कौन होता है, वेस्ट के सामने ईस्ट होता है, नॉर्थ के सामने कौन होता है, साउथ होता है। तो वेस्ट के सामने कौन होगा, ईस्ट होगा, यानी कि साउथ वेस्ट क्या बन जाएगा, ईस्ट बन जाएगा। खत्म, ऑप्शन सी आपका आंसर है। क्या होगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है मित्र। चलिए बहुत बढ़िया, जिसको कहते हैं। बाकी के सभी क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क के तौर पर टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, जितने भी ये सौ के सौ क्वेश्चंस जो हैं। बाकी आज शाम सात बजे आप सभी लोग जो हमारा शूरवीर आप लोगों के लिए लॉन्च हो रहा है, इस सेशन में जरूर जुड़िएगा। आज शाम सात बजे UP Exams Wallah पर, ये जो है ये यूपीएसआई के स्टूडेंट्स के लिए रहेगा, ठीक है। चलिए सही है, बहुत बढ़िया। तो और टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा जिसका नाम है reasoning by Pulkit sir, so that आपको हर एक क्लास की पीडीएफ वहां पर मिल सके। सुबह आठ बजे आपकी रीजनिंग की मॉडल पेपर चल रहा है, सो मॉडल पेपर सुबह आठ बजे जरूर करिएगा। कल के टॉपिक क्या-क्या होंगे वो भी बता देता हूं, है ना। जाने से पहले कल के टॉपिक आपको बता देता हूं कि सर कल के टॉपिक क्या-क्या रहेंगे। तो कल के टॉपिक सुन लीजिए सर, कल के टॉपिक रहेंगे, कल नौ तारीख है, कल के टॉपिक रहेंगे डाइस, क्लॉक और कैलेंडर। कल के टॉपिक रहेंगे डाइस, क्लॉक और कैलेंडर। कल यानी कि नौ फरवरी को, नौ फरवरी दोपहर एक बजे, दोपहर एक बजे, कितने बजे, दोपहर एक बजे आपके टॉपिक होगा डाइस का, आपका टॉपिक होगा क्लॉक का और आपका टॉपिक होगा कैलेंडर का, ठीक है। तो डाइस, क्लॉक और कैलेंडर, ये तीन टॉपिक कल मैं आपको शॉर्टेस्ट फॉर्मेट में रिवाइज करा दूंगा, ठीक है। चलिए तो आज का सेशन इतना ही, तब तक के लिए take care guys and have a good day, love you all, जय हिंद।